लोगों को 2020 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आज के और दोनों क्लासों में बच्चा हमने जनरल स्टडी के क्वेश्चंस, जैसे कल आपका जनरल स्टडी ज़्यादा थी तो आज आप लोगों को करंट के क्वेश्चंस भी काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे जो हम लोगों ने अब तक पढ़े हैं, ठीक है। तो जनवरी से अब तक के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, अब ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं लिए, लेकिन हंड्रेड प्लस क्वेश्चन जो आप लोगों ने पिछले कुछ समय से पढ़े हैं, तो आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आंसर देना है। और मैंने आप लोगों को एक एक पहलू ऑब्जेक्टिव बना के रखे जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं किसी भी हाईलाइटेड। मैं हमेशा से कहता हूं कि एग्जाम में कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या क्वेश्चन कहां से पूछता है एग्जामिनर जीएस का, ठीक है। तो वो चीज़ें जैसे कि आपका कोई भी आर्टिकल आता है न्यूज़पेपर में, उस आर्टिकल से क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव के बेस पे मैं आप लोगों को डेली कराता हूँ, ठीक है। गुड इवनिंग अंकित कुमार जी, प्रत्युष आनंद और नीरज पाल। नीरज पाल बच्चे, ठीक है, आपका स्वागत है सभी लोगों का। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चंस की ओर। आज के लिए पहला क्वेश्चन आप लोगों को ध्यान होगा, कुछ समय पहले भारतीय राष्ट्रपति जी के द्वारा, ठीक है ना, प्रेसिडेंट के द्वारा क्या किया जाता है, रामचंद्र मिशन का एक वैश्विक आधार पर मुख्यालय खोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका, where was Shri Ramchandra mission headquarter located. Shri Ramchandra mission मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, रिसेंटली चर्चा में रहा था, ठीक है। तो यहाँ ये कहाँ पर स्थित है आपका, नई दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई या मुंबई के अंदर। मैंने आप लोगों को बताया ना कि इसका अभी वैश्विक आधार पर एक नया क्या खुला है, सेंटर खुला है, ठीक है, कहाँ पर, तेलंगाना के अंदर। तो यहाँ पे क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है आपका, इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, तो राइट आंसर आएगा इसका कहाँ पे, चेन्नई के अंदर स्थित है। इसका मुख्यालय कहाँ पे बच्चा आपका, चेन्नई के अंदर स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का सबसे पुराना मशरूम जीवाश्म किस देश में खोजा गया? रिसेंटली वर्ल्ड ओल्डेस्ट जो आपका, ठीक है, मशरूम फॉसिल्स बच्चा discover in the which city या विच कंट्री बच्चा आपका, यूक्रेन, कांगो, अमेरिका या साइप्रस, कहाँ पे खोजा गया? तो ये कहाँ पे खोजा गया आपका, good evening Satish Kumar ji, good evening. तो ये खोजा गया बच्चा आपका कहाँ पे, कांगो के अंदर। समझ रहे हो, ये क्वेश्चन ये कहाँ पे खोजा गया आपका, कांगो के अंदर खोजा गया। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चंस दिया गया question number four. Question number four क्या कहता है बच्चा आपका, ये क्वेश्चंस पूछ रहा है आपका आईसीसी, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया गया, आईसीसी 2021 में जो महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा, इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा, जो आपका which country to host the ICC women's cricket world cup 2021, India, England, New Zealand या ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन अच्छा आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है, बिल्कुल आंसर देते रहिए। Good evening Gautam ji, good evening. जल्दी से आंसर दीजिए आप लोग एक एक क्वेश्चन का, और शेयर भी करते रहिए और वीडियो को लाइक जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें सभी लोग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका न्यूजीलैंड। यदि मैं आप लोगों से पूछूं, यहाँ पे जितने भी बच्चे लाइव हैं उन बच्चों से अगर मैं पूछना चाहूँ कि न्यूजीलैंड कौन से कॉन्टिनेंट में आता है, न्यूजीलैंड कौन से महाद्वीप में आता है, तो आपका आंसर क्या होगा?
पूरे हमारे पूरे वर्ल्ड को सात अलग अलग कॉन्टिनेंट यानी कि महाद्वीप में बांटा गया, तो न्यूजीलैंड कौन से महाद्वीप में आता है? 2019 में वर्ल्ड कप होता है और वर्ल्ड कप फाइनल में New Zealand runner up team थी, ठीक है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि न्यूजीलैंड कौन से कॉन्टिनेंट में आता है तो आप लोग जल्दी से आंसर देंगे। Good evening all dear student, good evening Abhishek Gaurav ji, Arpita good evening, Arpita Rai ji good good evening. तो इस क्वेश्चन जो मैंने आपको पूछा बच्चा वो आएगा ओशनिया या ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट, समझ रहे हो, ओशनिया में आता है, बहुत बढ़िया, ओशनिया या ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में आता है, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, Who among the following was recently appointed as India's High Commissioner to Sri Lanka? Ravi Pujari नाम दिया गया इनका, अश्वनी रंजन, गोपाल बागले या देवेंद्र अवस्थी। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में श्रीलंका में भारत के उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था, किसे चुना गया? तो बिल्कुल आंसर क्या आएगा इसका, आंसर देते रहे बच्चे, ये क्लास एक प्रैक्टिस बेस ही नहीं है, मैंने आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्ट आपके क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए कहता हूं, आप जाइए गूगल पे सर्च करिए, आप लोगों को सीजीएल का पेपर मिलेगा और जनवरी तक, जनवरी से लेकर अब तक की आप दोनों क्लास को देखिए कितने क्वेश्चंस मिलते हैं आपको, समझ रहे हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, इसका राइट आंसर आएगा गोपाल बागले, बिल्कुल राइट आंसर इसका सी गोपाल बागले, ठीक है। जो क्वेश्चन आपके सामने दिया गया उसका राइट आंसर गोपाल बागले, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। किस राष्ट्र ने एक बड़े पैमाने पर नए प्राकृतिक गैस रिसर्च की रिजर्व की खोज की है? क्या कहा गया बच्चा आपका, which nation discover the बच्चा आपका massive new natural gas reserve, ठीक है। कतर, यूएई, सऊदी अरबिया या कुवैत। क्वेश्चन दिया गया आपका, किस राष्ट्र ने एक बड़े पैमाने पर नए प्राकृतिक गैस रिजर्व की खोज करी है? तो यहाँ सही आंसर क्या आएगा, यूएई के द्वारा, ठीक है। यूएई के द्वारा अनाउंसमेंट किया गया था रिसेंटली, अभी ये आपका मार्च मंथ की बात है, ठीक है। तो मार्च में कहा गया था यूएई के द्वारा वहाँ पे नेचुरल जो गैस के, ठीक है, नेचुरल गैस का कुछ नए रिजर्व की खोज की गई थी, कहाँ पे, यूएई के अंदर, ठीक। अगला क्वेश्चन दिया गया, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना कब शुरू किया गया था? क्वेश्चंस दिया गया आपका बजट में, स्पेशली बच्चा जब बजट जारी किए गए थे और बजट से रिलेटेड क्वेश्चंस अभी बहुत कम कराए मैंने आप लोगों को, वो मुझे बिल्कुल ध्यान है, जब भी एग्जाम से पहले बजट से रिलेटेड हर एक क्वेश्चंस मैं आप लोगों को बताऊंगा और बीच-बीच में क्वेश्चन रखता हूँ, ठीक है। मातृत्व, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी आपकी किस वर्ष, 2010 में, ठीक है। हाँ बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है आपका, 2010 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। श्री रामचंद्र मिशन जो मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो ये अभी बताया था बच्चा मैंने आपको, श्रीलंका, सॉरी बच्चा चेन्नई में, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। पहली बार क्या दिया गया बच्चा आपका कि पहली बार अभी, सॉरी बच्चा आपका अभी रिसेंटली क्या होता है, फोर्टी सेवनवीं अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान Congress, all India police science congress जो आपका होता है, ठीक है, ये कौन से सिटी में या होस्ट करा गया आपका, तो लखनऊ, कानपुर, पुणे या कोलकाता के अंदर। क्वेश्चंस बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है आपका। फोर्टी सेवनवा अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस जो आपका सम्मेलन हुआ, तो ये कहाँ पे हुआ, ठीक है, कहाँ पे हुआ, तो ये हुआ था आपका कहाँ पे, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है इसका ए राइट आंसर आएगा कहाँ पे, तो ये हुआ था आपका लखनऊ के अंदर। यदि अगर मैं पूछूँ आप लोगों से कि लखनऊ शहर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है, और लखनऊ के अंदर सिडबी का मुख्यालय भी है। सिडबी के बारे में सभी लोगों को याद होगा, small industrial development bank of India, इसका मुख्यालय भी लखनऊ के अंदर है। तो ये क्वेश्चंस आपको एग्जामिनर पूछ सकता है, ठीक है। प्रत्युष आनंद बच्चा ये आंसर आपका ए लखनऊ आएगा, ठीक है। दो क्वेश्चंस गलत हो गए प्रत्युष बच्चा आपके। ये रिवीजन है, देखो यहाँ पे मैंने ये चीज़ें अलग से नहीं ली है, आप लोगों को बताई हुई है। हाँ, जो नए बच्चे हैं, जैसे यहाँ पे मिशन जेई करके बच्चा है, तो इनका नाम भी नया नहीं, लेकिन नाम किसके अकॉर्डिंग, आपके नाम के अकॉर्डिंग आप नए हो, हो सकता है आप ऑफलाइन क्लास देखते हो, ठीक है, या फिर आपने अपनी आईडी पे नाम चेंज कर दिया हो, ये हो सकता है। लेकिन मैं हमेशा से कहूँगा आप लोगों को, यदि आप लोग किसी भी इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन करते हो तो अपने रियल नाम के साथ ज्वाइन करिए, ठीक है। कभी भी आप अपनी आईडी बनाते हो तो एक वर्चुअल नाम न रखते हुए, काल्पनिक नाम न रखते हुए अपना रियल नाम के साथ, जिससे कि आप और हमारे बीच में जो एक बॉन्डिंग है, जो एक एनवायरनमेंट है, वो बना रहे आने वाले समय पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या आपका, अकॉर्डिंग टू बच्चा आपका World Health Organization the case of which disease can rise in 80 percent, eighty one percent two thousand forty, दो हज़ार, ठीक है। हाँ, यहाँ पे क्वेश्चंस दिया गया, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 2040 तक किस बीमारी के मामले 81% तक बढ़ सकते हैं, वर्ल्ड बच्चा आपका हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ऐसा कहा गया था। तो world organisation, world health organisation के द्वारा क्या कहा गया था कि जो कैंसर रोग है, ठीक है, कैंसर यहाँ पे क्या होता है, कैंसर डिजीज की बात करूँ मैं तो जो हमारे सेल्स होते हैं, ठीक है, हाँ बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है आपका, तो इसका राइट आंसर आएगा, ठीक, Bhagirath Kumar ji, okay dear Bhagirath Kumar ji, हाँ मिशन जे अच्छी बात है, टारगेट मिशन जेई आपको असिस्टेंट जेई का मिल जाएगा, एई का मिल जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, हाल ही में रोइंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने भारतीय ओलंपिक संघ में हस्तक्षेप के किस खिलाड़ी पर प्रतिबंध हटा दिया? रोइंग फेडरेशन के द्वारा क्या किया गया आपका, किस पर क्या हटा दिया आपका, प्रतिबंध हटा दिया। तो इनका नाम क्या था, दत्तू भोकल, भोकल, भोकानल, ठीक है ना, दत्तू भोकानल इनका नाम था, ठीक है। रिसेंटली जो रोइंग फेडरेशन के द्वारा इंडिया समय इनसे क्या कर दिया गया बच्चा आपका प्रतिबंध हटा दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। एक एक क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक एक क्वेश्चंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूरी क्लास को आप लोग लास्ट तक देखते रहिए, अच्छे क्वेश्चंस है। निम्नलिखित में किसे हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के पुरुष एकल का खिताब जीता था? ग्रैंड स्लैम में सबसे पहले आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर आपका क्या आता है फ्रेंच ओपन, फिर आपका विंबलडन और लास्ट में आता है यूएस ओपन। तो साल में ये चार जो आपके टूर्नामेंट होते हैं, ये चार इवेंटों को मिलाकर हम इसे क्या बोलते हैं, ग्रैंड स्लैम के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा गया कि जो पुरुष एकल का यानी कि जो आपका मेंस सिंगल का टाइटल जीता है तो ये किसने जीता है? नोवाक जोकोविच। अगर नोवाक जोकोविच का नाम कृष्णा बच्चे ने यहाँ पे सीधे मेंशन करा है कि नोवाक जोकोविच सर्बिया से बिलोंग करते हैं, बिल्कुल अच्छा है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चंस क्या दिया गया, हाल ही में इराक प्रधानमंत्री, समझ इराक के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए। विशाल बागा जी बिल्कुल मैंने आपका कमेंट्स देखा है। अंकित कुमार जी कह रहे हैं इलेक्ट्रिकल, देखो इलेक् अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, हाँ इस संबंध में बिल्कुल पैरेलल में क्लास चल रही है। अब जीएस को देखें या आपका टेक्निकल क्लास देखें तो इसके लिए टाइमिंग चेंज होगी। जल्दी से आप लोगों को टाइमिंग बता दिया जाएगा कि जीएस की क्लास किस समय पे होगी, ठीक है। जीएस की क्लास आपकी सिर्फ दो दिन के लिए आठ बजे से स्टार्ट हुई थी, अब जीएस की टाइमिंग में चेंजेस होगा, इस संबंध में बिल्कुल हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी से आप लोगों की जीएस की क्लास की टाइमिंग चेंज होने वाली है। तो जहाँ तक लगेगा लेट नाइट यानी कि दस बजे से आपकी क्लास जीएस की रहेगी। मुझे जहाँ तक आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, अपडेटेड कर लेता हूँ कि अब क्लास 10 बजे से होगी आप लोगों की। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, तो यहाँ पे सही आंसर आएगा बच्चा मोहम्मद अल्लावी। समझ रहे हो, इराक के जो अभी प्रधानमंत्री के तौर पर नियुक्त हुए हैं ये कौन है, मोहम्मद अल्लावी। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, अगला क्वेश्चन भारतीय ओलंपिक, यहाँ पे भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? क्वेश्चन दिया गया आपका president of the Indian Olympic Association, ठीक है। ओलंपिक कमेटी हुआ करती थी पहले 1924 में Indian IOC, Indian Olympic committee बनती है और इंडियन ओलंपिक कमेटी का बाद में 1927 में इसका नाम बदल जाता है। 1927 में इसे इंडियन क्या रखा जाता है, आईओए रखा जाता है, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन रखा जाता है, ठीक है। गौतम जी मैंने बताया कि आपकी जो क्लास होगी वो 10 बजे से होगी, ठीक है, अब 10 बजे से होगी है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा नरेंद्र ध्रुव बत्रा, ठीक है। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया नरेंद्र ध्रुव बत्रा। अगला क्वेश्चन दिया गया, who is the appointed as railway board chairman for one more year. एक और वर्ष के लिए रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो एक वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया इनका कार्यकाल। तो एक वर्ष के लिए किसका कार्यकाल बढ़ा दिया गया, समझ लो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा वी के यादव, विनोद कुमार यादव। अगले एक वर्ष के लिए इनका कार्यकाल क्या कर दिया गया, बढ़ा दिया गया रेलवे बोर्ड के चेयरमैन के लिए। अब 2019 में ब्रिटेन में इलेक्शन होते हैं और बोरिस जॉनसन यहाँ पे क्या बनते हैं, यहाँ के नए प्रधानमंत्री चुने जाते हैं, ठीक है। और यदि आपसे पूछा जाता है कि बोरिस जॉनसन किस पार्टी से या 2019 जो चुनाव हुए थे ब्रिटेन में, वहाँ पे कौन सी पार्टी आपके मेजोरिटी में आई, ठीक है। तो जो कौन सी पार्टी थी, लेबर पार्टी, कंजर्वेटिव पार्टी या स्कॉटिश नेशनल पार्टी या आपका लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा आपका, तो बी राइट आंसर आएगा कंजर्वेटिव पार्टी। जो क्वेश्चन आपके सामने दिया गया उस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा कंजर्वेटिव पार्टी, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। क्वेश्चन नंबर 17, दिल्ली में किस मेट्रो का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो कर दिया गया? Which metro station Delhi renamed the Supreme Court metro? Rajiv Chowk या आपका क्या दिया गया, मंडी हाउस, इंद्रप्रस्थ या प्रगति मैदान। तो दिल्ली के अंदर जो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन था इसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया, अब सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन के नाम से जाना जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन दिया गया question number 18, chief of defence staff. कल भी बताया था, बहुत बार बताता हूं मैं आप लोगों को, बिल्कुल सभी याद करने पड़ेंगे, बिल्कुल याद करने पड़ेंगे बच्चा, ठीक है। अर्पिता राय बच्चा, सिलेक्शन के लिए हमें सभी कुछ याद रखने हैं, ठीक है, सब कुछ हमें याद रखना पड़ेगा सिलेक्शन के लिए। यहाँ पे क्या दिया गया, chief of defence staff CDS के बच्चा आपका किस अधिकतम जो बच्चा, ठीक है ना, सेवानिवृत्ति आयु क्या रखी गई, तो पैंसठ वर्ष रखी गई। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर 18 का डी राइट आंसर आएगा, समझ रहे हो। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की जो रिटायरमेंट आयु होगी वो पैंसठ वर्ष होगी। मैंने बताया आप लोगों को पैंसठ वर्ष पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। और बिपिन रावत भारत के पहले सीडीएस हैं। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, which state has the lowest population density, ठीक है। अब क्या दिया गया बच्चा, सबसे कम जन घनत्व भारत में किस राज्य में, सबसे कम जन घनत्व वाला 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनघनत्व किस राज्य का था, ठीक है। तो जनघनत्व क्या होता है, पर वर्ग किलोमीटर पे आता है ये आपका। तो सबसे कम है आपका अरुणाचल का और सबसे ज़्यादा है बिहार का। सबसे ज़्यादा कौन सा है? बिहार राज्य का है, ठीक है। और सबसे कम है कहाँ पे? तो ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर 17 पर यहाँ पे बच्चा किलोमीटर स्क्वायर में आता है, ठीक है ना, किलोमीटर स्क्वायर में आता है आपका। और बिहार के अंदर एटीन ग्यारह ग्यारह एटी फोर है, ठीक है ना, ग्यारह एटी फोर के आसपास है बिहार के अंदर, यानी कि बिहार का सबसे ज़्यादा है और अरुणाचल प्रदेश का सबसे कम है। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय किस शहर में स्थित है? In which of the following city in the national rail museum, कहाँ पे? मुंबई, न्यू दिल्ली, हैदराबाद या चेन्नई। इसमें से सही आंसर क्या आएगा? जो क्वेश्चंस आप लोगों के सामने दिए गए इन क्वेश्चनों के राइट आंसर क्या आना चाहिए? तो रेलवे संग्रहालय कहाँ पे बनाया गया आपका? तो ये बनाया गया नई दिल्ली के अंदर। आप लोगों को मैंने पहले बताया था सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे एक म्यूजियम बनाया गया, ये भी दिल्ली में है। वर्ल्ड मेमोरियल जो आपका, ठीक है, वॉर मेमोरियल बनाया गया अभी युद्ध स्मारक के तौर पर, वो भी आपका कहाँ पे? दिल्ली के अंदर है। और पृथ्वीराज चौहान के नाम से भी एक म्यूजियम बनाया गया, ये भी कहाँ पे है? ये भी दिल्ली के अंदर है। अब यहाँ पे लास्ट के दो ऑप्शन जो दिए गए हैं, हैदराबाद और चेन्नई। यदि मैं आप लोगों से पूछूं जो चेन्नई शहर है ये कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? Chennai city bank of the which river, अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछे तो आपका आंसर क्या आएगा? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका जो चेन्नई शहर कूम नदी के किनारे और हैदराबाद शहर मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। Question number twenty one, question number twenty one कहता है कि वर्ल्ड हेरिटेज डे प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? न जाने मैंने क्वेश्चन आपको कितनी बार बताया होगा, ठीक है, कि वर्ल्ड हेरिटेज डे प्रत्येक वर्ष 18 अप्रैल को मनाया जाता है और नेल्सन मंडेला डे 18 जुलाई को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष वर्ल्ड हेरिटेज डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो 18 अप्रैल को, ठीक है। और प्रत्येक वर्ष बच्चा हम लोग क्या करते हैं आपका नेल्सन मंडेला डे के रूप में कब मनाते हैं, तो ये भी मैंने आप लोगों को बताया था। बिल्कुल Indian Institute of Rural Development, इसका हेडक्वार्टर भी हैदराबाद में, ठीक है। हाँ, अच्छा क्वेश्चन है बच्चा आपका। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। International mountain day observe every year, अंतरराष्ट्रीय पर्वत दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय पर्वत दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है, ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है आपका। हीमोफीलिया डे, बिल्कुल हीमोफीलिया डे 17 अप्रैल को, हाँ बिल्कुल बच्चा आपका। तो यहाँ पे राइट आंसर आएगा आपका 11 दिसंबर को। प्रत्येक वर्ष 11 दिसंबर को क्या मनाया जाता है आपका? अंतरराष्ट्रीय पर्वत दिवस जो मनाया जाता है। साथ ही साथ याद रखना ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। Food and agriculture agriculture organisation के द्वारा, यानी कि जो आपका, ठीक है, ये ऑर्गेनाइजेशन है आपका, इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, और इस ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ पे आपका, तो ये हेडक्वार्टर है रोम इटली के अंदर, रोम इटली के अंदर इसका मुख्यालय स्थित है। अगला क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2019 में भारत की रैंक क्या है? 2019 में भारत की रैंक क्या है? What is the India rank is the climate change performance index 2019? 22 थी, बारहवीं रैंक, ग्यारहवीं, सॉरी बच्चे यहाँ पे नाइन्थ या टेंथ, ठीक है, कौन सी रैंक आई भारत की इसमें, समझ लो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा नौवीं रैंक थी। भारत की कौन सी रैंक थी? तो नौवीं रैंक थी, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन 107वीं बच्चा विज्ञान कांग्रेस बेंगलोर के अंदर होता है और जनवरी में ही आपका हो चुका था, ठीक है। What is the theme of 107 Indian science congress जो आपका बेंगलोर के अंदर हुआ, यानी कि बेंगलोर में, और ये सम्मेलन प्रत्येक वर्ष होता है। किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो तो नॉन टेक में क्या-क्या चीज़ें पढ़नी होगी वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। अगर नहीं बताया है तो आप लोगों को बच्चा मॉर्निंग क्लास में चलो स्पेशली आप लोगों को बता देता हूँ कि करंट में क्या पढ़ना है, ठीक है। अभी इस क्लास के अंदर तो हम लोग सिर्फ डिस्कस करेंगे, लेकिन एंड में बता दूंगा आप लोगों को, ठीक है। अभी हम लोग इसे आगे देते हैं। तो यहाँ पे क्या दिया गया कि जो आपका इंडियन साइंस कांग्रेस होता है 2000 रूरल डेवलपमेंट, बहुत बढ़िया। साइंस, यहाँ पे क्या दिया गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी टाइटल दिया गया था, साइंस एंड टेक्नोलॉजी किसके लिए, रूरल डेवलपमेंट के लिए, यानी कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी ग्रामीण विकास के लिए, समझ लो। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 कहता है कि यूनेस्को के द्वारा पहली बार 2020 के लिए क्या चुना गया था, आर्किटेक्चर ऑफ which city, ठीक है, पहली बार चुना गया था यूनेस्को के द्वारा किस शहर को 2020 के लिए पहली विश्व राजधानी के रूप में नामित किया गया, पेरिस, जेनेवा, टोक्यो या रियो डी जेनेरियो। तो किसे किया गया था, तो ये किया गया था बच्चा किसे, ब्राजील के अंदर रियो डी जेनेरियो को किया गया था, ठीक है। और यहीं पे 2016 में ओलंपिक खेलों का आयोजन भी हुआ था। ब्राजील कौन से कॉन्टिनेंट में आता है, तो ये आपका साउथ अमेरिकन यानी कि दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के अंदर। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, भारत में हर साल मतदाता दिवस के रूप में आप मनाते हो। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है, national voters day celebrate every year, प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। न जाने कितनी बार बता चुका हूँ ये क्वेश्चंस भी, अब तो आप लोगों को रट दिया होगा ये क्वेश्चंस, ठीक है। क्यों बताया मैंने आप लोगों को, नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका कब? 25 जनवरी को। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा आपका? 25 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर था, क्योंकि 25 जनवरी को ही निर्वाचन आयोग का गठन होता है, इस कारण से मनाया जाता है। मैंने आप लोगों को पूछा कि निर्वाचन आयोग में कितने मेंबर होते हैं, तो आपने आंसर दिया 3 मेंबर होते हैं। यहां से एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा आप लोगों से, जो निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमिश्नर कमीशन के जो मेंबर होते हैं इनका कार्यकाल कितना होता है, यानी इनका जो टर्म्स होता है बच्चा कितने समय के लिए होता है। भारतीय प्रेसिडेंट के द्वारा, भारतीय राष्ट्रपति के द्वारा निर्वाचन आयोग के 3 सदस्यों को चुना जाता है, तो कितने समय के लिए इनका जो कार्यकाल होगा, इनका टर्म्स होगा कितने समय के लिए, इसका आंसर कौन दे रहा है? जल्दी से दीजिए इसका आंसर। बिल्कुल आंसर सुनना चाहूंगा मैं। यहाँ पे मिशन जेई बच्चा है, यहाँ पे नीरज पाल, रानी यादव, अभिषेक गौरव, जो 3 मेंबर होते हैं इनका कार्यकाल कितना होता है, इनका समय सीमा यानी कि इनके समझ लो कब कितने समय तक इनका टर्म्स क्या होता है, 6 ईयर का। अभिषेक गौरव जी ने बिल्कुल सही आंसर आपका 6 या 65, जो भी पहले हो, समझ लो जो भी अर्लियर यानी कि जो भी पहले हो यही होता है, बिल्कुल 6 या 65 जो भी पहले हो वो इनका क्या होता है, कार्यकाल होता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। Which state to decided to insurance coverage बच्चा 5 लाख टू गंगा सागर जो, ठीक है, गंगा सागर तीर्थ यात्रियों के लिए 5 लाख रुपए का, 5 लाख रुपए का बीमा कवर देने वाला, देने का फैसला किया गया। ये किसके द्वारा किया गया? विशाल बागा जी, बिल्कुल आपका नाम तो देखो यहाँ पे विशाल बागा जी आपका नाम मैं बिल्कुल लूंगा, जल्दी से सिलेक्ट, लॉकडाउन समाप्त हो और आपका नाम लिस्ट में आएगा तो जब भी मैं क्लास लूंगा सबसे पहले आपका नाम लेने वाला हूं, ठीक है। जैसे कि आदित्य राज की मैं बात करता हूं, या एक बच्चा और था सक्सेना करके, ठीक है ना, संगीता सक्सेना करके, वो भी बिहार के अंदर पंचायती राज में। तो ये बच्चे मॉर्निंग में, जैसे आज के टाइम पे नीरज पाल या कृष्णा करके जो बच्चे हैं ये सबसे पहले क्लास में रहते हैं, उसी तरह से वो बच्चे भी बिल्कुल क्लास के अंदर रेगुलर रहते थे, ठीक है। और आज अलग-अलग डिपार्टमेंट में आपके स्टेट के अंदर, तो इन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल सही आंसर आएगा आपका। आपसे एग्जामिनर क्वेश्चंस पूछने वाला है कि गंगा सागर तीर्थ यात्री जो योजना है, ठीक है, तो ये कहाँ पे मनाया जाता है? वैसे त्योहार मनाया जाता है आपका, तो कहाँ पे? वेस्ट बंगाल के अंदर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, 2019 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत में लिटरेचर में दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान भी है, तो ये आपका किसे दिया गया? 2019 का दिया गया, पचपनवा दिया गया, ठीक है, 20 में दिया गया लेकिन 55वां दिया गया, लेकिन किसे दिया गया? अथिकम को दिया गया, अथिकम अच्युतन इनका नाम है, या प्रेमदासा या रचना मंडल या अनिल देसाई। तो क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर आएगा आपका ए। अब यहां से क्वेश्चंस के और ज्यादा जो आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं? तो पहला क्वेश्चन है, भारत में लिटरेचर में, साहित्य में दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है? तो भारत में सबसे बड़ा जो सम्मान है आपका वो है ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है। और ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में तो दिया जाता है, लेकिन इसकी शुरुआत हुई थी 1965 में, समझ रहे हो, 1965 में इसकी शुरुआत होती है। 61 में इसे अनाउंस किया गया था कि भारत में एक ऐसा अवार्ड दिया जाएगा, इस्टेब्लिश भी होता है, लेकिन पहली बार 1965 में दिया गया था, ये भी याद रखना, ठीक है। 61 में, इक्यावन नहीं 61 बचा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका, अभी 2019 के लिए एक अवार्ड दिया गया था, इस अवार्ड का नाम क्या था? वोग अवार्ड, समझ रहे हो, ये दिया गया बच्चा आपका वोग अवार्ड, जो कि स्प्रिंटर दुती चंद को दिया गया। तो ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं, समझ लो, दुती चंद बच्चा किस राज्य से बिलोंग करते हैं, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। बिहार, हरियाणा, ओडिशा या यूपी से किस राज्य से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो दुती चंद बच्चा किस राज्य से? अन्नपूर्णा देवी पहली महिला थी जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था, और 1965 में जो दिया गया था आपका, ठीक है, हाँ वो 1965 में शंकर कुरुप को दिया गया था, यानी मलयालम भाषा के लिए। अथिकम अच्युतन को भी मलयालम भाषा के लिए दिया गया। वो सारी चीजें मैंने आपको पहले बताई हुई है, समझ लो। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा आपका, उड़ीसा राज्य से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। बांग्लादेश की बात करते हैं हम लोग कि बांग्लादेश आपका एक स्वतंत्र राष्ट्र बना, जो एक पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। 1971 से पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाने जाने वाला जो आपका, ठीक है, तो ये आपका स्वतंत्र राष्ट्र कब बना, एक इंडिपेंडेंस नेशन के रूप में कब बना, तो 1971 में, समझ रहे हो, 1971 में एक नया देश बनता है और ये कब बना गया, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 31, question number 31 क्या दिया गया, with which state Mizoram does not share with the boundary, ठीक है, अपना बॉर्डर शेयर नहीं करता। इनमें से किस राज्य के साथ मिजोरम सीमा साझा नहीं करता है, इनमें से किस राज्य के साथ सीमा साझा नहीं करता है, अरुणाचल प्रदेश के साथ या असम के साथ या मणिपुर या आपका त्रिपुरा।
With which state Mizoram does not share is the boundary, ठीक है ना, बाउंड्री जो शेयर नहीं करता है तो किसके साथ नहीं करता बच्चा बाउंड्री शेयर? अरुणाचल प्रदेश के अंदर। मैंने आपको बताया था कि मिजोरम आपका जस्ट सबसे नीचे आ जाता है और सबसे टॉप पे कौन आता है, तो ये आता है आप सबके टॉप पे बच्चा कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश, फिर आएगा आपका नागालैंड, फिर मणिपुर, लास्ट में मिजोरम। तो मिजोरम टच नहीं करता किसे, अरुणाचल प्रदेश को। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका, क्वेश्चन जो दिया गया आपका अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चंस क्या दिया गया, Vikram Sarabhai children innovation centre will be set up in the which state. Vikram Sarabhai children innovation centre किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तेलंगाना, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, गुजरात। तो ये किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका कहाँ पे, गुजरात राज्य के अंदर स्थापित किया जाएगा। समझ रहे हो, विक्रम साराभाई बच्चे जो चिल्ड्रंस इनोवेशन सेंटर जो खोला जाएगा आपका, तो ये गुजरात में खोला जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये दिया गया, अब यहाँ पे अर्पिता बच्चा कहेंगे क्या सर ये क्वेश्चंस भी याद करने होंगे? बिल्कुल याद करने होंगे बच्चे, ठीक है। अर्पिता बच्चा ये क्वेश्चंस याद करने होंगे, क्यों? क्योंकि हमें सिलेक्शन चाहिए और एग्जामिनर, मैं आप लोगों को बता देता हूँ जीएस समंदर है, जीएस अपने आप में समंदर है, कहाँ से एग्जामिनर क्या क्वेश्चन पूछ लेगा हमें नहीं पता, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ तक तो पता है कि आज के टाइम पे एसएससी कैसे क्वेश्चंस पूछता है या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आपके जो एग्जाम होते हैं वो कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इस चीज़ पे स्टडी करने के साथ-साथ आपको वो क्वेश्चंस कराए जाते हैं कि जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा आपका, जोरान मिलोनविक, ठीक है। जोरान मिलोनविक वर्तमान समय पर क्रोएशिया के राष्ट्रपति चुने गए। अब मैं क्रोएशिया की बात करूं आप लोगों को, तो क्रोएशिया के बारे में आप लोगों ने सुना होगा फीफा वर्ल्ड कप 2018 में, फीफा वर्ल्ड कप 2018 में होता है। 2018 में जब फीफा वर्ल्ड कप हुए थे आपके, तो उस समय पर क्रोएशिया क्या था, रनर अप टीम थी, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप सभी को पता होगा कि जो फेडरेशन ऑफ, ठीक है, ये क्या आपका फुटबॉल से संबंधित है फीफा, तो ये आपका 2018 में रसिया के अंदर हुआ था, जो 2022 में कतर में होना डिसाइड है, ठीक है। तो उस समय की बात कर रहा हूं मैं। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 34, which country is the top बच्चा supplier of oil in India. Bharat में सबसे ज़्यादा या सबसे बड़ा बच्चा जो आपूर्ति करता है कौन सा, जो सबसे ज़्यादा शीर्ष सप्लाई करता है भारत को ऑयल, ठीक है, तो वो कौन करता है, ये करता है इराक। भारत में सबसे ज़्यादा जो ऑयल आपके सप्लाई होती है तो कौन करता है, इराक करता है, ठीक है। ये भी ध्यान देना आप लोग, तो ये भी याद रखना बच्चा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है question number 35। Question number 35 क्या कहता है, अभी रिसेंटली आप लोगों ने सुना होगा, रिसेंटली आप सभी लोगों ने, प्रेसिडेंट रूल ईएडी कृष्णा बच्चा, प्रेसिडेंट रूल सबसे पहले पेप्सू पाकिस्तान आपका पंजाब में 1954 मैंने आप लोगों को बताया था, समझ रहे हो। सबसे पहले जो आपका लगा था वो लगा था पेप्सू करके आता है। पेप्सू यानी कि जिस पंजाब की बात कर रहे हैं हम लोग, वहां पे पेप्सू रियासत हुआ करती थी। सबसे पहले प्रेसिडेंट रूल यहीं पे लगा था, बताया था कृष्णा आज वो, हाँ मैंने बताया होगा वैसे आप लोगों को, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा, 2022 में भारत जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी कब कर रहा है, तो ये 2022 में करेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 36 की ओर। What is the name of human robot that has been developed by ISRO sent to space? भारतीय उस आपको उस रोबोट का नाम बताना है जो इसरो के द्वारा अंतरिक्ष में भेजने के लिए विकसित किया गया। यह क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। सबसे ज्यादा किस स्टेट में है? उत्तर प्रदेश। सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में लगा है, सबसे ज्यादा बच्चा उत्तर प्रदेश में लगा था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, ए व्योम मित्र, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आर्टिकल 356 का प्रयोग सबसे ज्यादा बच्चा यूपी में किया गया, अब तक यूपी में किया गया, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 37, ग्यारहवें समझ लो यहाँ पे क्या दिया गया, इलेवंथ में भाजपा, यहाँ पे भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चंस क्या दिया गया, who has been elected as the eleventh BJP national president के तौर पर ग्यारहवें भाजपा के राष्ट्रपति यहाँ पे राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया, तो ये चुना गया बच्चा आपका किसे, जगत प्रकाश नड्डा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका जगत प्रकाश नड्डा, ठीक है। यानी कि इसका राइट आंसर क्या आ रहा है आपका, जगत प्रकाश नड्डा। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। महाराष्ट्र में सिर्फ 3 बार लगा है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन के, क्वेश्चन नंबर 38 आपका बच्चे यहाँ पे सभी बहुत सारे बच्चों को इस पे और क्वेश्चंस पूछा भी जा सकता है। आर्टिकल 356, तो मैं आप लोगों को जो भारत के अंदर इमरजेंसी से संबंधित, ठीक है ना, जो भारत में आपातकालीन जो व्यवस्था है इसके संबंध में पूरी चीजें आप लोगों को बताता रहूंगा, समझ रहे हो। मैं आप लोगों को पूरी के पूरी जो भी आपातकालीन के अंदर उसमें अब तक क्या-क्या प्रयोग हुआ है, कहाँ पे लगा है, इस संबंध में सारी चीज़ें आप लोगों को एक बिल्कुल एक सेपरेट वीडियो के तौर पर या उसमें जो सेपरेट क्वेश्चंस होंगे आपके, तो कल आप लोगों को इमरजेंसी यानी कि आर्टिकल 352, आर्टिकल 356 और आर्टिकल 360।
ठीक है, इस संबंध हमारा कल का टॉपिक यही रहेगा, जनरल स्टडी में हमारा कल का टॉपिक यही रहने वाला है। समझ, जो भी आप लोगों के डाउट है वो सारे के सारे हम लोग क्लियर करेंगे। बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चंस आगे, यहाँ पे अर्चना बच्चा ने केरल बताया, यूपी, महाराष्ट्र सबसे पहले कहाँ पे लगा। तो कल का हमारा एक पार्टिकुलर टॉपिक रहेगा जो क्या रहेगा, इमरजेंसी की बात करी, इंडियन पॉलिटी के अंदर जो आपातकालीन व्यवस्थाएं दी गई, ये सारे की सारी चीजें हम लोग कल कंप्लीट कर लेंगे, सब आपके डाउट वहां से कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, अभी हम लोग यहीं पे बात करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका के फोर। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग थर्टी नाइन की ओर। सुभाष चंद्र बोस जयंती प्रत्येक वर्ष कब मनाई जाती है? क्वेश्चन क्या है, सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, जयंती प्रत्येक वर्ष कब मनाई जाती है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? तो इसका राइट आंसर आएगा बच्चा आपका ए, तेईस जनवरी को। अब मैंने आप लोगों को क्यों पूछा है क्वेश्चंस, आप लोगों को याद होगा 2019 में भारत सरकार के द्वारा 75 रुपए का कॉइन जारी किया गया था। किसके लिए? सुभाष चंद्र बोस जी के सम्मान के लिए। सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा 1943 में पहली बार सेलुलर जेल यानी कि अंडमान निकोबार के अंदर ट्राई कलर फहराया गया था। इसी सम्मान में 75 वर्ष होने पर क्या किया गया था, एक आपका जारी किया गया था, कितना, 75 रुपीज का। उसके साथ साथ इनके नाम पर क्या रखा गया, अंडमान निकोबार के अंदर द्वीपों के नाम जैसे शहीद द्वीप हो गया आपका, स्वराज हो गया, इनका नाम भी रखा गया। ठीक है, हाँ, दिल्ली चलो का नारा इन्होंने सिंगापुर में दिया था। यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, यशस्विनी स्कीम जो लॉन्च की गई महिलाओं के लिए, ये किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई? अच्छा क्वेश्चन है, यशस्विनी जो स्कीम लॉन्च की गई बच्चा महिलाओं के लिए, वुमेन्स इंटरप्राइज की बात की गई यहाँ पे, ठीक है ना, ठीक है, यहाँ पे बच्चा अच्छा क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए शुरू की गई, तो ये किसके द्वारा शुरू की गई? तो गोवा राज्य सरकार के द्वारा। यशस्विनी जो योजना शुरू की गई थी तो ये किसके द्वारा? गोवा राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई थी। ठीक है, यानी इसका राइट आंसर आएगा आपका सी। अब मैं गोवा से संबंधित क्वेश्चन आप लोगों को बता देता हूं। क्वेश्चन का नाम यहाँ पे क्वेश्चन क्या-क्या पूछा जाएगा, जैसे गोवा में सबसे पहले तो यहाँ के सीएम कौन है, कौन आंसर दे रहा है इसका, यहाँ के गवर्नर कौन है, ये तो याद होने चाहिए आप लोगों को। गोवा के सीएम का नाम क्या है, ठीक है, गो, गोवा के सीएम प्रमोद सावंत हो गए, और साथ ही साथ यहाँ के जो गवर्नर हैं, पहले जम्मू एंड कश्मीर में जब तक आर्टिकल 370 नहीं हटाया गया था वहां के गवर्नर कौन थे? सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक वर्तमान समय पर गोवा के गवर्नर हैं, ये भी याद रखना, वर्तमान समय पर गोवा के गवर्नर है। ये क्वेश्चन यहां से पूछा जाएगा। उसके बाद यहां पे पूछा जाएगा कि गोवा पर पुर्तगालियों ने कब अधिकार करा, 1510 में और 1961 में, 1961 में पुर्तगाली यहां से यानी कि गोवा मुक्त हुआ था आपका 1961 में, ये भी याद होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको बताया एरिया के अकॉर्डिंग सबसे छोटा स्टेट है। साथ ही साथ याद रखना, यहाँ पे भी पूछा जाता है आपका गोवा का जो कोस्टल लाइन है, समझ जो जो समुद्री तट है वो किसमें आता है, तो वो उसे कहते हैं हम लोग कोकण तट। गोवा का जो समुद्री एरिया है उसे कोकण तट भी कहते हैं, ठीक है। तो इतनी चीजें भी आप लोगों को याद रखनी चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। 2020 में खेलो इंडिया यूथ गेम में सबसे टॉप पर कौन रहा है? क्वेश्चन क्या है, which state which are top 2020 Khelo India youth game, जो कि कहाँ पे हुए थे? गुवाहाटी असम के अंदर हुए थे। तो सबसे ज्यादा जो यहाँ पे मेडल प्राप्त करा वो प्राप्त किया था किसने? महाराष्ट्र ने। समझ लो महाराष्ट्र राज्य ने प्राप्त करा था, ठीक। इस तरह के क्वेश्चन जरूर पूछा करें जिससे कि अगले दिन के लिए टॉपिक मिल जाएगा कि आप लोगों को कहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल आप लोग पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, वेयर will be बच्चा इंडिया फर्स्ट ई वेस्ट क्लिनिक जो खोला गया आपका कहां पे खोला गया? अभी जो ई वेस्ट बच्चा क्लिनिक इनोग्रेट किया गया तो कहां पे? भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो ये किया गया कहां पे आपका, तो भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर, समझ रहे हो। अब भोपाल मध्य प्रदेश से आप लोगों को क्या-क्या चीजें याद रखनी है, जैसे कि आपका इंदिरा गांधी, समझ लो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पे स्थित है? भोपाल के अंदर है। और नेशनल जुडिशियल एकेडमी ये भी कहाँ पे आपका, ये भी भोपाल के अंदर है, समझ रहे हो। और इसे क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल लेक का शहर भी कहते हैं। मैं खुद भी भोपाल के अंदर गया हूँ तो यहाँ पे बहुत सारी लेक है, ठीक है। और जैसे कि आपका वन विहार नेशनल पार्क, ये भी भोपाल के आसपास ही है, बिल्कुल भोपाल शहर के आसपास है, ठीक है। तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय ये भी मध्य प्रदेश भोपाल में है। और नेशनल जुडिशियल एकेडमी, ये दोनों क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। बहुत बार पूछा जाता है। हाँ, अहिल्याबाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये इंदौर में है, इंदौर शहर भी मध्य प्रदेश के अंदर आता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला question, which Indian state recently launch मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, ये किस राज्य, ठीक है, ये किस राज्य के द्वारा, किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चंस क्या दिया गया आपका, भारत के किस राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना शुरू की गई थी? तो ये की गई थी आपका किसके द्वारा, तो ये की गई थी उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, कृषि कार्य के दौरान या कृषि के दौरान बच्चा, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन पूछा गया था।
नेक्स्ट बढ़ेंगे बच्चा आपका, अच्छा कौशल वहीं पे है भोपाल में। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, निम्नलिखित अभिनेत्रियों में से किसे पद्मश्री पुरस्कार 2020 के लिए सम्मानित किया गया था या चुना गया था, ठीक है। इनमें से किसे पद्मश्री अवार्ड दिया गया था, ठीक है, 2019, सॉरी बच्चा 2020 में। ये पूरे के पूरे पुरस्कार समझ लो कब दिया जाता आपका। हाँ क्वेश्चंस बच्चा, अच्छा क्वेश्चंस आपके क्वेश्चंस क्या दिया गया, तो पद्मश्री से किसे चुना गया था, तो ये दिया गया था कंगना रनावत को, समझ रहे हो, कंगना रनावत को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। Question number 41, question number 41 क्या दिया गया, रट देना बच्चा, ये क्वेश्चंस आपका बास्केटबॉल से संबंधित है। What is the name of NBA player who recently बच्चा dead in the helicopter crash में, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ था, हेलीकॉप्टर क्या हो गया था, क्रैश हो गया था, जिस कारण से इनकी मृत्यु हो गई। हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मारे गए या जो, ठीक है, इनका नाम क्या, प्लेयर का नाम क्या था, जो एनबीए खिलाड़ी है, यानी कि बास्केटबॉल से संबंधित थे, तो इनका नाम क्या था, राइट आंसर आएगा आपका क्या, कोबे ब्रायंट, ठीक है ना। इनका नाम क्या बच्चा आपका, कोबे ब्रायंट, जो एक बास्केटबॉल प्लेयर है, इनका निधन हो गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला question, question number 46, question number 46 क्या दिया गया, हाल ही में भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करने वाले भारतीय खिलाड़ी का नाम, उनका नाम क्या है। Question number 46, which Indian sportsman join the Bharatiya Janata Party recently, तो किसने ज्वाइन करा है, हाँ साइना नेहवाल, बहुत बढ़िया, साइना नेहवाल, ठीक है। इन्होंने अभी रिसेंटली बीजेपी को ज्वाइन करा है, दिल्ली से सांसद भी है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चंस क्या दिया गया, question number 47, question number 47 क्या कहता है, who won the maximum award at sixty second, बासठवें annual जो ग्रैमी अवार्ड थे, सबसे ज्यादा अवार्ड किसे दिया गया। और सभी लोग वीडियो को शेयर भी करेंगे और साथ ही साथ आप लोगों को पीडीएफ, ये जो भी क्लास ली जाती है, चाहे वो टेक्निकल हो चाहे नॉन टेक्निकल हो, आप लोगों को पीडीएफ अगर प्राप्त करनी है तो उसके लिए आप लोगों को प्ले स्टोर पे जाइए, Engine Academy Dehradun app, mobile application है बच्चा हमारा, तो वहाँ से आप लोग मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ एसएससी जेई का एग्जाम आप लोगों का जून जुलाई तक होने वाला है, ठीक है। अभी तो लॉकडाउन की स्थिति है, तो जब तक आप लोगों का एग्जाम होता है उससे पहले एसएससी जेई का लगभग नॉन टेक्निकल वाला पोर्शन 100 our में हम लोगों ने एक क्रैश कोर्स रखा हुआ है, ठीक है, तो उसे आप लोग परचेज कर सकते हो। जो भी बच्चा इच्छुक हो तो वहाँ पे जाकर पहले तो आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए सभी लोग, और सभी टेक्निकल नॉन टेक्निकल के जो कोर्सेज है वहाँ पे सारी डिटेल आप लोग को मिल जाएगी, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? तो यहाँ पे दिया गया विली एलिस को दिया गया। सबसे ज्यादा जो अवार्ड दिए थे, जीते थे, वो किसने जीते थे? विली एलिस। अगला question, question number 48। Question number 48 क्या देता है? अभी क्या गया, which Indian city has the world worst बच्चा आपका traffic as per the global traffic जो इंडेक्स, ग्लोबल ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार भारतीय शहर जो दुनिया में सबसे खराब यातायात यातायात, ठीक है, सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा बच्चा भारत में किससे, कौन से शहर में, और यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा बच्चा नई दिल्ली आंसर देने वाले हैं। यहाँ पे सबसे ज्यादा बच्चे नई दिल्ली आंसर देने वाले हैं, लेकिन नई दिल्ली इसका आंसर नहीं आएगा। अभी बच्चा पीडीएफ इसलिए ऐप पे नहीं हो पाया है, लेकिन पीडीएफ जल्दी ऐप पे डाउन हो जाएगा अपलोड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका डी बेंगलुरु, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा बच्चा? बेंगलुरु जो शहर है सबसे ज्यादा, ठीक है, डी। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे दिल्ली आंसर करने वाले थे। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया? अगला क्वेश्चन ये रहा बच्चा आपके सामने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा क्या कहा गया, एक शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी तैयार की गई थी कि भारत के अंदर जैसे आपका एटीएम फ्रॉड होता है या हम लोग रेपो रेट की बात करते हैं, ऋण संबंधी बात करते हैं, ठीक है, डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, किस तरह से, तो ये क्वेश्चंस भी पूछा जा सकता है आपका। क्वेश्चन क्या पूछेगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा नई दिल्ली में एक बैठक आयोजित होती है और उसके तहत क्या किया जाता है, एक शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी तैयार की गई, उस स्ट्रेटजी को नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया, समझ लो। ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाएगा आपसे कि इस स्ट्रेटजी को क्या नाम दिया गया, ठीक है। तो क्या नाम दिया गया था आपका, ब्राइट ट्वेंटी 2022 दिया गया, उत्कर्ष 2022 या सक्सेसफुल 2022 या सक्षम 2022, ठीक है। यहाँ पे एबल लिखा गया, ठीक है, ये क्या आएगा आपका, सक्षम आएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, उत्कर्ष 2022 नाम दिया गया। इसे क्या नाम दिया गया, उत्कर्ष 2022 नाम दिया गया, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 50 की ओर। क्वेश्चन नंबर 50, क्वेश्चन नंबर 50 क्या कहता है, who won the world rapid chess जो आपका 2019 टाइटल 2020 में, 2019 में विश्व रैपिड शतरंज जो खेल होता है ये कहाँ पे रसिया ने होस्ट करा। अब रसिया ने जब होस्ट करा तो यहाँ पे किसने जीता, समझ रहे हो, जो फीमेल में जो, ठीक है, फीमेल का जो टाइटल जीता वो किसके द्वारा जीता गया, तो ये जीता गया बच्चा किसके द्वारा, कोनेरू हम्पी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, कोनेरू हम्पी के द्वारा। समझ रहे हो, आपसे एग्जामिनर पूछने वाला है 2019 में सबसे ज्यादा चर्चित नाम रहा आपका कोनेरू हम्पी, ये कौन से खेल से संबंधित है, तो आपने आंसर क्या दिया, चेस से संबंधित है, शतरंज से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर, क्वेश्चन नंबर 51। अब यहाँ से कुछ जीएस के क्वेश्चंस मिलने वाले आप लोगों को।
शैडो कैबिनेट यानी कि एक प्रेशर ग्रुप होता है। शैडो कैबिनेट की बात करते हैं, जैसे हम लोग भारत में विपक्षी दल की बात करते हैं, ठीक है, अलग-अलग संसदीय जो कमेटियां बनती है उस तरह की हम लोग बात करते हैं, उसी तरह से शैडो कैबिनेट एक फीचर है। तो ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है। कहाँ पे शैडो कैबिनेट किस प्रशासनिक प्रणाली की एक विशेषता है? ब्रिटेन के अंदर, यूएसए के अंदर, फ्रांस के अंदर या जापान के अंदर। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 51 का, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 51 का राइट आंसर आएगा ब्रिटेन के अंदर। ब्रिटेन के अंदर शैडो कैबिनेट की बात करते हैं तो ये कहाँ पे? ब्रिटेन में प्रचलित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये दिया गया आप लोगों के पास, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। करप्शन के खिलाफ लोकपाल की बात करते हैं हम लोग। लोकपाल जो भारत के पहले चुने गए लोकपाल के रूप में पिनाकी चंद्र घोष को चुना गया रिसेंटली, ठीक है, या वर्तमान समय पर पिनाकी चंद्र घोष भारत के अंदर लोकपाल है। करप्शन के खिलाफ भारतीय रक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को छोड़कर या रक्षा क्षेत्र से छोड़कर सभी क्षेत्र में प्रधानमंत्री से पटवारी तक जो भी पद है इन पर क्या कर सकता है? करप्शन के खिलाफ सुनवाई कर सकता है या कार्रवाई कर सकता है। कौन? लोकपाल। तो लोकपाल के लिए जो विधेयक लोकसभा और राज्यसभा में, ठीक है, तो ये कब पास हुआ था आपका? 2013 में पास हुआ था। यदि मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि भारत में लोकपाल की व्यवस्था कहां से ली गई, तो आपका आंसर क्या आएगा? स्कैंडिनेवियन कंट्री से। जो स्कैंडिनेवियन कंट्री है यहां से भारत में लोकपाल की व्यवस्था ली गई। उससे पहले भारतीय संसद में, भारतीय संसद में पहली बार लोकपाल जो शब्द है ये कब इंट्रोड्यूस किया गया था? पहली बार अगर हम लोग कहते हैं कि संसद के अंदर ये शब्दावली का प्रयोग हुआ था तो ये हुआ था 1967 में। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, इसीलिए मैं ऑरली जो चीजें बता रहा हूं आप लोग को वो एग्जाम में पूछी गई है। क्वेश्चन नंबर 53, क्वेश्चन नंबर 53 क्या कहता है? विच आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान के अंदर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया था। समझ लो, संवैधानिक उपचारों का अधिकार की बात की गई, ठीक है, जिसमें क्या दिया गया, तो यहाँ पे भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा। तो कौन से आर्टिकल को, तो ये कहा गया था आर्टिकल यानी कि 32 को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आर्टिकल 32 को। भीमराव अंबेडकर जी ने किसे कहा? आर्टिकल 32 को। जबकि भारतीय संविधान का आत्मा किसे कहा जाता है? प्रस्तावना को भी कहा जाता है। दो क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं, दोनों क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को बता दिए। अगर नॉर्मली पूछा जाएगा आपसे, सामान्य शब्दों में पूछा जाएगा भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है, तब आपका आंसर आएगा प्रस्तावना, प्रेम्बल को कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसको कहा, तब आर्टिकल आपका कौन सा आएगा? 32 को, ठीक है। अगला क्वेश्चन राइट टू प्राइवेसी यानी कि निजता का अधिकार ये कहाँ पे दिया गया? जब भी आप फॉर्मेलिटी के लिए कहीं पे भी आधार कार्ड, पैन कार्ड ये यूज़ करते तो वहाँ पे दिया जाता है कि निजता का अधिकार यानी कि राइट टू प्राइवेसी। यहाँ पे हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे बच्चा, इसे पूरी तरह से, ठीक है, राइट टू प्राइवेसी यहाँ पे रखा जाएगा, निजता का अधिकार को सेव रखा जाएगा, ठीक है, ऐसा कहा जाता है या सुरक्षित रखा जाएगा। तो ये किस पे दिया गया, ये कौन से आर्टिकल के अंदर ये व्यवस्था दी गई? आप किसी भी दूसरे व्यक्ति का जो आपको अगर कोई भी फ्रॉड कॉल आती है, इसके बारे में अगर आप किसी कंपनी से पूछेंगे कि इस नंबर के बारे में डिटेल दीजिए, कभी भी आपको नहीं दिया जाता है। तो वो क्या है, राइट टू प्राइवेसी की बात की जाती है, ठीक है, निजता का अधिकार की बात करेंगे हम लोग। तो ये एक फंडामेंटल राइट है, आपका मूल अधिकार है और आर्टिकल 21 में दिया गया, समझ लो अनुच्छेद 21 के अंदर ये व्यवस्था दी गई है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 55 की ओर। क्वेश्चन नंबर 55 क्या कहता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 74 और 75 किससे संबंधित है? समझ लो भारतीय संविधान के अंदर अनुच्छेद 74 और 75 किससे संबंधित है? मंत्रिपरिषद से, लोकसभा से, या भारत के राष्ट्रपति से, या कैबिनेट मिनिस्टर से, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना, मैंने आपको हमेशा कहा है आर्टिकल 74 भारतीय प्रधानमंत्री और 75 इन दोनों को मिलाकर, ठीक है, इन दोनों को मिलाकर क्या बना जाता है आपका, यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। राष्ट्रपति की सहायता के लिए एक क्या बनता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, यानी कि मंत्री परिषद का गठन किया जाता है। और ये मंत्री परिषद वैसे सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है या रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन इंडिविजुअली प्रधानमंत्री के प्रति, सॉरी राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने, विच अमेंडमेंट बच्चे आपका जिसने भारत के अंदर क्या करा था, ठीक है, यहाँ पे क्या दिया गया, संसद और राज्य विधानसभा को समान और सेवा कर कानून बनाने के लिए शक्ति प्रदान करता है, इनमें से कौन सा, ठीक है। तो यहाँ पे जीएसटी की बात की जा रही है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स की बात की जा रही है बच्चे यहाँ पे, समझ लो जीएसटी यानी कि आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स को एक क्या बना दिया, एक्ट बना दिया, ठीक है। इसके लिए संशोधन दूसरा था, लेकिन तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका ए, एक सौ एकवां संविधान संशोधन 2014, समझ 2040, ये आपका विधेयक बन गया था, समझ रहे क्या बन गया था आपका, विधेयक बन गया था। आप लोगों को मैं ये पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 57 की ओर। क्वेश्चन नंबर 57 क्या कहता है, अभी रविन्द्रनाथ टैगोर जी साहित्य पुरस्कार, समझो रविन्द्रनाथ टैगोर लिटरेचर प्राइज 2019 एक नोवेल है जिसका नाम क्या है, सोलो करके। इसे, इस सोलो नोवेल के लिए बच्चा किसे रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया? 2019 से इन्हें सम्मानित किया गया। तो ये किया गया किसे? राणा दास गुप्ता। समझ लो बच्चा किसे किया गया? राणा दास गुप्ता को इससे सम्मानित किया गया, ठीक है। और यहाँ पे जितने भी लोग अभी लाइव हैं सभी लोग वीडियो को लाइक भी करेंगे और साथ ही साथ आप अपने फ्रेंड सर्कल में, चाहे आपका दोस्त बच्चा सिविल ब्रांच से है, चाहे मैकेनिकल से है, चाहे Electrical ब्रांच से है, सभी क्लासें रेगुलर चलती है, तो आप लोग शेयर करेंगे। इंजीनियरिंग अकेडमी आज के समय पर Electrical, इलेक्ट्रॉनिक, सिविल, मैकेनिकल सभी क्लासें आप लोगों की चलती है, तो आप लोगों को शेयर भी करना है, अपने दोस्तों को बताना भी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, which gas solid state also known as dry ice. किस गैस को जो बच्चे यहाँ पे क्या दिया गया, ठोस अवस्था में कौन सी गैस सूखी बर्फ के नाम से जानी जाती है। अच्छा क्वेश्चन है आपका, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन आपका या oxygen. Which gas is the solid state also known as dry ice, तो कौन सी जानी जाती है, ठीक है। तो ये जानी जाती है आपकी कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा जो आपके सामने दिया गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, सी। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जो बाघ गुफाएँ हैं, ये जो बाघ के पेंटिंग है, ये कहाँ पे पाई जाती है, ठीक है, ये कहाँ पे आपके पाई जाती नहीं, ये कहाँ पे वर्तमान समय पर, ठीक है। तो बाघ गुफाएँ सिंपल सा, जैसे अजंता एलोरा महाराष्ट्र के अंदर, समझ रहे हो, उसी तरह से आपका भीमबेटका पूछता है या बाघ की गुफाएँ पूछता है। सिक्किम, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या उड़ीसा। क्वेश्चन नंबर 59 का राइट आंसर आएगा आपका मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है। नहीं आज तो बफरिंग नहीं हो रहा है बच्चा, आज बिल्कुल सही है, आज कहीं पे भी इश्यू नहीं आ रहा है, आज बिल्कुल सही है बच्चा, बफरिंग का इश्यू तो नहीं होगा आपका। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, विच यहाँ पे convert to high level language into machine language, उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है। तो Electronics वाले बच्चे तो पूरा इसको डिजाइन करते हैं, तो उनके लिए तो आसान हो जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका ए, कंपाइलर, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, कंपाइलर। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 क्या दिया गया, सलाल परियोजना का निर्माण जम्मू एंड कश्मीर के अंदर सलाल परियोजना आपकी, तो ये किस नदी पर बना हुआ है? The Salal project जो आपका किस नदी पर बना हुआ है, नदी का नाम बताना आप लोगों को, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा बच्चा आपका क्या, चेनाब नदी पर बना हुआ है। यदि मैं आप लोगों से पूछूं चेनाब का प्रीवियस नेम क्या था, चेनाब नदी को हम लोग प्राचीन काल में किस नाम से जानते थे, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपका। जैसे कि आपका झेलम नदी है, रावी नदी को पौरुषणी कहते हैं हम लोग, झेलम को वितस्ता, तो चेनाब को अस्कनी कहा जाता था, ठीक है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, मैंने आप लोगों को बहुत सारी चीजें वैसे ही बता देता हूँ ऑरली, तो उन्हें भी आप लोग याद रखिए। अब सिलेक्शन लेना है तो सारी चीजें याद करनी पड़ेगी, ठीक है ना। क्वेश्चन क्या दिया गया, question number 62, who was the बच्चे founder of Bahujan Samaj party, BSP party के संस्थापक कौन थे? बीएसपी पार्टी के संस्थापक कौन थे? बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो काशीराम जी, ठीक है, बहुजन समाज पार्टी की जो, ठीक है, तो उस काशीराम जी। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 63, जेम्स एंड्रू, यहाँ पे क्या दिया गया, James Andrew Ramsay was the real name of which governor general of India. James Andrew Ramsay के नाम से भारत में किस गवर्नर जनरल का असली नाम था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा आपका, जेम्स एंड्रू रैमसे भारत में किस गवर्नर जनरल का असली नाम था? Lord Dalhousie, Lord Canning, Lord North या लॉर्ड कर्जन को किसे कहा जाता था? जो क्वेश्चन आपके सामने दिया गया बच्चा, उस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका तो लॉर्ड डलहौजी, जिसने भारत में समझ लो आप लोगों को याद होगा, व्युत्क्रमण की नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति भी कहते हैं हम लोग, या राज्य हड़प नीति भी कहते हैं, ठीक है। तो ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इसे जेम्स एंड्रू रैमसे के नाम से जाना जाता था, ठीक है, इसका असली नाम ही यही था। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चंस क्या दिया गया, which state has the least area of under forest. 2018 की जो फॉरेस्ट रिपोर्ट आई इसके अकॉर्डिंग क्या कहा गया, किस राज्य के अंदर सबसे कम वन क्षेत्र है, किस राज्य के अंदर सबसे कम वन क्षेत्र है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या आएगा आपका, तो बी इसका राइट आंसर आएगा, हरियाणा। किस राज्य के अंदर, हरियाणा राज्य के अंदर सबसे कम वन क्षेत्र है। यहाँ पे जितने भी बच्चे लाइव हैं, जो भी बच्चे रेगुलर क्लास में रहते हैं, तो आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा या आप अपना फीडबैक दे सकते हैं, ठीक है। जो भी बच्चा सहमत है, क्योंकि अभी पैरेलल में आप लोगों की Electrical की क्लास भी चल रही है, कटारिया सर आपकी क्लास ले रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग सभी तैयार हैं तो आपकी ये क्लास 10 पीएम पे होगी, रात में 10 बजे से शुरू होगी और हम लोग बच्चे उसे 11 बजे तक या 11:30 बजे तक समाप्त कर लेंगे। तो जो भी बच्चे सहमत हैं, मैं उन सभी बच्चों की बात कर रहा हूं जो लोग रेगुलर क्लास में रहते हैं, तो वो यस लिख के भेज सकते हैं। जो भी बच्चा सहमत हो तो वो यस लिख के भेज सकता है कि 10 बजे क्लास के लिए वो सहमत है और डेली लाइव रहेगा। हाँ, दिन भर में नेट बच जाएगा तो लाइव रहेंगे, ठीक है।
ये क्लास आपकी जनरल स्टडी की रहेगी, बिल्कुल यहाँ पे हम लोग जिस तरह से क्लास रहती है आपकी एग्जाम 2020 उसी क्लास को, ठीक है। 10 पीएम पे आपकी डेली क्लास रहेगी, तब तक आप लोग फ्री हो जाते हैं सभी चीज़ों से। हाँ, तो जो भी बच्चा सहमत हो, ठीक है, क्योंकि रेगुलर जो बच्चे रहते हैं बिल्कुल तैयार है, सभी लोग तैयार, बिल्कुल लाइव रहना पड़ेगा आप लोगों को। आप चार बच्चों को नहीं बच्चा, मैं सभी को। हाँ बिल्कुल गौतम जी, आप तो रेगुलर हैं, बिल्कुल रेगुलर है बच्चा आप लोग। हाँ 10 बजे पे सब लोग तैयार है ना, बिल्कुल तैयार, ठीक है ना, ठीक है बिल्कुल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चे, एक कमेटी बनती है, जैसे अभी रिसेंटली कस्तूरी रंगन कमेटी। हाँ बिल्कुल ठीक है, 10 बजे तैयार कल से, क्योंकि आपकी क्लास 10 बजे स्टार्ट होने वाली है, इसलिए मैंने आपको बताया पहले से, अब आगे से आपकी 10 बजे ही रहेगी, ठीक है। पैरेलल में दो क्लासें नहीं रहेगी आप लोगों की। क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका, मलिमठ कमेटी जो बनी थी, ये रिपोर्ट दी थी इसने, तो किससे संबंधित थी? तो ये बनी थी आपकी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म्स के लिए, भारत में आपराधिक, ठीक है ना, आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार के लिए जो मलिमठ कमेटी जो बनी थी आपके। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, अगला क्वेश्चन टाइगर, बिल्कुल सोना कम है बच्चा, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया, according to tiger census report 2019 which state of India has highest tiger presence, ठीक है। भारत में सबसे ज्यादा, ठीक है, टाइगर जो आपके 2018 की रिपोर्ट के अनुसार कहाँ पे, तो टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है, टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश के अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चंस यहाँ पे जो दिया गया आपका क्वेश्चन क्या पूछा गया, the end of imagination, the end of imagination, ठीक है, the end of बच्चा इमेजिनेशन की बात की जा रही है यहाँ पे, तो ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, समझ लो। द एंड ऑफ इमेजिनेशन जो बुक बच्चा किसके द्वारा लिखी गई है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा, ये लिखी गई अरुंधति रॉय जी के द्वारा लिखी गई। The God of small things के लिए इन्हें मान बुकर प्राइज दिया गया था। और अब तक मान बुकर प्राइज कितने लोगों को दिया गया, तो 5 भारतीयों को दिया गया, ठीक है। और गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लिए इन्हें ये अवार्ड भी दिया गया था। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, who is the chief law officer of India, Bharat में मुख्य विधिक अधिकारी होता है solicitor general, एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल या सेक्रेटरी बच्चा आपका लॉ डिपार्टमेंट, सचिव विधि विभाग का। तो सबसे बड़ा जो होता है बच्चा कौन होता है? आर्टिकल 76, आर्टिकल 76 सभी को याद होगा, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। और इन्हें क्या, इन्हें क्या कहा जाता है बच्चा आपका? तो महाधिवक्ता, इन्हें सॉरी बच्चा महान्यायवादी, इन्हें हिंदी में कहते हैं महान्यायवादी, जो वर्तमान समय पर के के वेणुगोपाल है और इन्हें भी भारत के राष्ट्रपति के द्वारा क्या किया जाता है? अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। डीएमआरसी के अंदर पूछा गया था क्वेश्चन शायद आपका, तो क्वेश्चन क्या पूछा गया था? मगध वंश का संस्थापक कौन था? मगध में हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? मगध में हर्यक वंश का जो संस्थापक था उसका नाम क्या था? Bimbisara. Question number seventy, question number seventy दिया गया आपका, शक युग की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? जो भारत सरकार के उपयोग में, यानी कि हमारा जो, जो राष्ट्रीय कैलेंडर बच्चा आपका शक संवत से है, 78 ईस्वी में शुरू की गई थी, तो किसके द्वारा? तो कुषाण वंश के सबसे चर्चित शासक जिनका नाम क्या था आपका? कनिष्क, ठीक है। किसके द्वारा बच्चा? कनिष्क के द्वारा। बहुत बढ़िया, यहाँ पे जय मोरे बच्चे ने सॉलिसिटर जनरल अभी कौन है? तुषार मेहता, और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल कौन है? महादेवी दीवान करके, ठीक है ना, Madhavi Diwan, sorry Madhavi Diwan. Solicitor general उन्हें बताया तुषार मेहता, और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल की बात करेंगे हम लोग तो कौन आता है? माधवी दीवान। एक बच्चे का कमेंट्स आया था, उनके कमेंट्स के साथ साथ मैंने ये मेंशन करा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका? क्वेश्चन दिया गया, और ये क्वेश्चन तो रट दीजिए, मेडिकल फील्ड से जितने भी क्वेश्चंस आएंगे आपके, ठीक है, तो उसे रट दीजिए आप लोग, क्वेश्चंस पूछा जाएगा आपका। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? जो आपका फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड भी नर्सों के लिए दिया जाता है, ठीक है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड भी प्रत्येक वर्ष नर्सों के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पे याद रखना कब मनाया जाता है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या आएगा आपका? 12 मई, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में मेंशन सही नहीं है, तो ये 12 मई को मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष 12 मई को मनाया जाता है। और मैंने आप लोग को बताया भी था कि लिनी सिजेस करके नाम था, दक्षिण भारत में एक गवर्नमेंट नर्स होती है बच्चा, उनका निपाह वायरस के इलाज के दौरान, निपाह वायरस के जो पेशेंट थे उनके इलाज के दौरान ये भी क्या हो जाते हैं, संक्रमित हो जाती है और इनका भी निधन हो गया था, ठीक है। तो जिस कारण से उन्हें फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इनका नाम क्या बताया मैंने? लिनी सिजिएस करके नाम था इनका, ठीक है। आपसे एग्जामिनर पूछेगा तो यहाँ पे हाँ 12 मई लास्ट में जो दिया गया बच्चा आपका 12 मई, समझ लो 12 मई को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। सेकंड अशोक के नाम से किसे जाना जाता है? तो कनिष्क को कहा जाता था द्वितीय अशोक के नाम से। क्यों? क्योंकि इन्होंने बच्चा उसी तरह से जैसे भारतीयों के लिए सिल्क रूट की बात करते हैं, शक संवत की बात करते हैं हम लोग, तो ये कनिष्क के द्वारा ही शुरू किए गए थे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 73, विश्व वन्य जीव दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वाइल्ड डे 2020 में जो आपका मनाया जाएगा, तो कब मनाया जाएगा? ठीक है, तो ये मनाया जाएगा बच्चा आपका कब? तो मनाया गया, सॉरी बच्चा आपका मनाया गया 3 मार्च को। प्रत्येक वर्ष 3 मार्च को किस रूप में मनाया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ आप लोगों को कल वीडियो मिल जाएगी एक, जिसमें हम लोग अप्रैल 2020 के इंपॉर्टेंट डेट, उनकी थीम और उनसे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट, ये वीडियो आप लोगों को कल सुबह तक प्राप्त हो जाएगी, समझ रहे हो। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन नंबर 74, भारत का सबसे बड़ा वायु गुणवत्ता निगरानी नेटवर्क किस शहर में स्थापित किया जाएगा अगले 5 वर्षों तक? समझ रहे यहाँ पे क्या दिया गया questions, the largest air quality monitoring network of India install the which city, ठीक है। तो अगले 5 वर्षों के लिए टारगेट रखा गया, तो भारत के कौन से शहर में? तो शहर होगा आपका मुंबई। अब कोरोना वायरस ने तो ये टारगेट थोड़ा लंबा हो जाएगा, 6 साल हो जाएगा, लेकिन ये कौन सा होगा बच्चा? मुंबई, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, which state of the best performing state sustainable growth पर UNDP Indian report, West Bengal, Odisha, Telangana या बिहार? तो साइड राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका? तेलंगाना। यूएनडीपी के द्वारा क्या कहा गया था, एक रिपोर्ट जारी की गई थी, ठीक है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो आपका, ठीक है, सबसे ज्यादा अच्छा जो सस्टेनेबल की बात की गई यहाँ पे, ठीक है, तो ये कहाँ पे आपका, तो यहाँ पे तेलंगाना इसका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ नेशनल कृषि विज्ञान Kendra conference 2020 held in which city? तो जो आपका राष्ट्रीय कृषि विज्ञान केंद्र सम्मेलन 2020 में हो गया था, तो कहाँ पे हुआ? चेन्नई के अंदर, समझ रहे हो कहाँ पे बच्चा आपका ये चेन्नई के अंदर आयोजित, सॉरी चेन्नई नहीं, नई दिल्ली, सॉरी बच्चा नई दिल्ली में आयोजित हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर, क्वेश्चन नंबर 77। तो ये क्वेश्चंस भी मैंने आप लोगों को काफी बार बता चुका हूं, और कोरोना वायरस से जुड़े हुए जो भी क्वेश्चंस बनेंगे आपके एग्जाम से पहले मैं सारी चीजें आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है ना। कोरोना वायरस से जुड़े हुए जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, जैसे किस राज्य ने कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करा, यहाँ से हर एक क्वेश्चंस जो भी बनेंगे बच्चों मैं आपके एग्जाम से पहले हर एक क्वेश्चंस, चाहे वो वन लाइनर में हो चाहे आपको ऑब्जेक्टिव टाइप में हो, सारे क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है। तो क्वेश्चंस क्या दिया गया, ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा स्टैंडर्ड इन इंडिया जो पोर्टल जो लॉन्च किया गया था किसके द्वारा, तो ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा भारत में अलग-अलग स्थानों पर फंसे हुए जो विदेशी यात्री थे उन्हें, उन तक हर एक सुविधाएं जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसको पहुंचाने के लिए लॉन्च किया गया था। क्वेश्चंस क्या दिया गया, which country has the ban, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका, ठीक है ना, यहाँ बिल्कुल किस देश ने अंतिम संस्कार समारोह पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया, ये भी पूछा गया, पूर्ण रूप पर प्रतिबंध लगा दिया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, सी स्पेन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, स्पेन इसका राइट आंसर आएगा।
अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ पे अनुपम कुमार जी, मैं आपका कमेंट्स बिल्कुल देखा मैंने कि सर पीडीएफ, मैं पीडीएफ के लिए बता देता हूँ बच्चे, पीडीएफ जैसे आप लोगों को नेट मिलता है वैसे हमें मिलता है, ठीक है। अब जैसे ही लॉकडाउन की स्थिति सामान्य होगी, सभी क्लासों की जो भी पीडीएफ then हो जाएगी, ठीक है, सभी पीडीएफ आप लोगों को दिया जाएगा। लेकिन अभी थोड़ा स्थिति सामान्य होने के बाद, क्योंकि जितना नेट होता है उतने नेट में मैं आपको क्लास ले लेता हूँ। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला question, question number 79, question number 79, सरकार के द्वारा वाहन परमिटों की वैधता को कब तक बढ़ाया गया, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया गया, the government has extend the validity of vehicle, ठीक है, ये कब तक बढ़ाया गया परमिट, तो बढ़ा दिया गया कब तक के लिए, जैसे कि आपका 30 जून तक, 30 जून तक, ठीक है। जैसे कि आपका इंश्योरेंस की बात करते हैं हम लोग, समझ रहे हो। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला question, question number 80, question number 80 जो दिया गया आपका, क्वेश्चन नंबर 80 क्या कहता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डेप्यूटी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डेप्यूटी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया या इनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया? तो इनके कार्यकाल को बढ़ाया गया बीपी कानूनगो। मैंने आप लोगों को बताया भी था थ्री प्लस वन, समझो तीन क्या होते हैं, डेप्यूटी गवर्नर होता है, एक गवर्नर होता है। तो गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास वर्तमान समय पर रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, ये क्वेश्चन का आंसर कौन दे रहा है? मैंने कई बार बताया आप लोगों के क्वेश्चन के बारे में, नाटो के बारे में। नाटो मतलब नॉर्थ अटलांटिक टेरिटरी ऑर्गेनाइजेशन। हाल ही में इसमें 30 सदस्य हो गए। इसमें कितने मेंबर हो गए आपके? 30 मेंबर हो गए हैं। अब एग्जामिनर पूछने वाला आप लोगों से कि रिसेंटली जो 30वां सदस्य बना वो कौन सा बना, तो ये बना आपका कौन सा, इसका राइट आंसर आएगा आपका नॉर्थ मैसिडोनिया, उत्तरी मैसिडोनिया इसका मेंबर बना, ठीक है। नाटो की स्थापना कब होती है? 1949 में। मुख्यालय कहाँ पे? ब्रुसेल्स बेल्जियम के अंदर, ठीक है, ये भी बताया था। और नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 क्या कह रहा है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप किस वर्ष तक के लिए क्या कर दिया, इसे पोस्टपोन कर दिया गया? तो ये होगा आपका मिड 2021 तक। मिड 2021 तक वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप को मध्य 2021 तक के लिए क्या कर दिया गया, टाल दिया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, नासा का अभी एक मिशन है बच्चा, study joint solar particle storm is the called, इसे क्या नाम दिया गया? जॉइंट सोलर जो पार्टिकल स्टॉर्म नामक अध्ययन के लिए नासा ने कौन सा मिशन लॉन्च करा है? तो इस मिशन का नाम है सनराइज। इस मिशन का नाम क्या है बच्चा? सनराइज नाम दिया गया, समझ रहे हो, इसे क्या नाम दिया गया? सनराइज नाम दिया गया, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 84, सरकार के वैज्ञानिक सलाहकारों के अनुसार, या भी जो आपका, ठीक है, साइंटिफिक जो एडवाइजर है बच्चा, उनके द्वारा क्या कहा गया, जो होम मास्क होते हैं ये कितने प्रतिशत तक क्या है, प्रभावी है, समझ रहे हो। इनके according, according to the government's scientific adviser how to effective are the home mask, 80%, 70% या 90% या आपका 50%। तो यहाँ पे ध्यान देना सेवन, 70% तक, ठीक है, जो घरों में जो मास्क तैयार किए जा रहे हैं 70% तक, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 85, आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2021 की मेजबानी करने वाला कौन सा देश होगा? तो ये कौन सा होगा? न्यूजीलैंड। ये पहले बता चुका हूं क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर 86, क्वेश्चन नंबर 86 दिया गया, अशरफ गनी किस देश के राष्ट्रपति के रूप में दूसरा कार्यकाल इन्होंने शुरू करा है? अशरफ गनी, ठीक है, अशरफ गनी वन the बच्चा second term as the president of which country. अभी हो जाएगी बच्चा, पैरेलली क्लास चल रही है, बिल्कुल अभी क्लास शुरू हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? तो इसका राइट आंसर आएगा बच्चा आपका डी, अफगानिस्तान। अब मैं अफगानिस्तान के बारे में अगर आपको बताना चाहूंगा, अफगानिस्तान की पार्लियामेंट का नाम क्या है? सोरा। अफगानिस्तान की पार्लियामेंट क्या है? सोरा नाम है। दीपक कुमार जी, बिल्कुल दीपक, ठीक है, दीपक बच्चा अभी क्लास शुरू हो जाएगी, पैरेलली क्लास चल जाएगी, ठीक है, इंतजार कीजिए आप लोग। तो सोरा यहाँ की पार्लियामेंट है और अटल यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे याद रखना सोरा जो पार्लियामेंट है ब्लॉक का नाम अटल ब्लॉक रखा गया, भारतीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे रखा गया। नेक्स्ट चल रहे हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। डीआरडीओ के अध्यक्ष के रूप में कौन है? वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? ऐसा क्वेश्चन अगर एग्जामिनर पूछता आपसे तो आपका आंसर क्या आएगा? डीआरडीओ के वर्तमान समय पर अध्यक्ष कौन है बच्चे समझो, डीआरडीओ यानी कि आपका डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो डीआरडीओ के वर्तमान समय पर अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर आएगा आपका जी सतीश रेड्डी, ठीक है। इस्टेब्लिश 1958 में। क्वेश्चन नंबर 87 का राइट आंसर था आपका जी सतीश रेड्डी, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे क्वेश्चन नंबर 88, 2021 में तीसरे एशियाई खेलों का मेजबानी कौन सा देश करेगा? तीसरे एशियाई खेलों का मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये होंगे आपके चाइना के अंदर, ठीक है ना, जो तीसरे एशियाई युवा खेलों की मेजबानी एशियन गेम तो 2022 में होने। क्वेश्चन दिया गया फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा बच्चे यहाँ पे क्या कहा गया, तो वित्त मंत्रालय के द्वारा जो क्या होता है पीपीपी यानी कि बच्चा आपका जो पीपीएफ की बात की गई सार्वजनिक भविष्य निधि, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं पब्लिक प्रोविडेंट फंड की बात करूं तो इसमें जो परसेंटेज होगा अब कितना किया गया, सबसे निचले स्तर पर रखा गया। अभी जब से ये 1977 से शुरू हुआ तो 7.1% रखा गया, ठीक है, जो क्या है आपका पब्लिक प्रोविडेंट फंड का स्कीम में जो अभी परसेंटेज हो गया, ब्याज दर कितनी रखी गई तो 7.1% तक घटा दी, ठीक है। पहली बार ऐसा हुआ है 1977 से सबसे निचले स्तर पर आए, क्योंकि इससे पहले 8% से नीचे बहुत कम चांसेस होते हैं। Question number 90, question number 90, हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के द्वारा विदेशी व्यापार नीति को 2015-20 के कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया? जो विदेशी नीति थी भारत की, ठीक है, जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी होती है भारत की, जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 2015 से लेकर 20 तक इसे कितना समय के लिए बढ़ा दिया? तो ये बढ़ा दिया गया आपका एक वर्ष के लिए, अगले एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया, ठीक है ना। Question number 91, question number 91, सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहिए। जो जो क्वेश्चंस आप लोगों को आते हैं उन क्वेश्चनों को आंसर भी देते रहिए, सिर्फ देखना ही नहीं है, आंसर भी देते रहना है, ठीक है। Which organisation declare the world economy will go into the, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा, बिल्कुल किस संगठन ने घोषणा करी है भारत और चीन को छोड़कर विश्व की जो इकोनॉमी है, वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है वो किसमें चली जाएगी, मंदी में चली जाएगी। ऐसा किसके द्वारा कहा गया कि लॉकडाउन या कोरोना वायरस के प्रकोप के बाद 2021, 2020-21 तक क्या हो जाएगा, ठीक है। तो ये कहा गया यूएन के द्वारा, यूएन के द्वारा कहा गया अगले क्वार्टर में, समझ लो अगले क्वार्टर में यानी कि ने-, नेक्स्ट हाफ में, तो ये कहा गया बच्चा किसके द्वारा, संयुक्त राज्य, समझ सॉरी बच्चा यूएन के द्वारा, ठीक है, यूनाइटेड नेशन के द्वारा कहा गया ऐसा। यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन आपका आरबीआई के द्वारा जम्मू एंड कश्मीर के एमडी के रूप में किसके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया? उस टर्म बच्चा was extend by the Reserve Bank of India CMD के रूप में, तो कहाँ पे बच्चा जम्मू एंड कश्मीर बैंक के, समझ लो आरबीआई के द्वारा जम्मू एंड कश्मीर के बैंक के सीएमडी के रूप में किसके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया, तो इनका नाम है आर के चिब्बर। आर के चिब्बर बच्चे जो जम्मू एंड कश्मीर बैंक के सीएमडी के रूप में इनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया है, ठीक है। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन आ गया आपका। रिसेंटली इंडियन पोस्ट के द्वारा क्या किया गया, post office of wheel service जो लॉन्च की गई, तो ये कौन से राज्य में इसका सेवा विस्तार किया गया, ठीक है। क्वेश्चंस क्या दिया गया आपका, हाल ही में इंडियन पोस्ट ने किस राज्य में post office on the wheel सेवा का विस्तार किया है, तो किस राज्य में किया है, तो ये किया गया आपका कहाँ पे, उत्तर प्रदेश के अंदर। समझ लो कहाँ पे किया गया, उत्तर प्रदेश स्टेट के अंदर किया गया।
Question number 94, question number 94 क्या कहता है? Which Indian state has the recently started India first intercity electrical bus service? In electrical bus service की बात की गई तो ये होगा आपका कहाँ पे? महाराष्ट्र के अंदर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? महाराष्ट्र, ठीक है। किस भारतीय राज्य ने हाल ही में भारत में पहली बार इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा जो शुरू करी है, तो ये महाराष्ट्र ने शुरू करी है, और जैसे ही शुरू करा तो लॉकडाउन शुरू हो गया, समझ रहे हो। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। What is the Indian ranking is the recently release corruption perception की बात की गई, ठीक है ना, परसेप्शन इंडेक्स 2019, भ्रष्टाचार धारण सूचकांक 2019 में भारत की रैंक क्या थी? तो भारत की रैंक क्या थी इसमें? तो ये थी आपकी 80, ठीक है, यहाँ पे क्या थी? 80। क्वेश्चन नंबर 95 का राइट आंसर था आपका 80। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया? जो पॉपुलर कॉमेडी एक्टर है बच्चा बुलेट प्रकाशन, इनका रिसेंटली निधन हो गया, समझ रहे हो। तो ये कौन से फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं? बुलेट प्रकाशन, जिनका रिसेंटली बुलेट प्रकाश जिनका रिसेंटली यानी कि 6 अप्रैल 2020 को निधन हो गया, तो ये कौन से फिल्म उद्योग से जुड़े हुए थे? ठीक है, तो ये कौन से फिल्म उद्योग से जुड़े हुए थे? तो इसका राइट आंसर आएगा आपका डी, कन्नड़ से। ये क्वेश्चन राइट आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर 96 का कन्नड़ फिल्म उद्योग से, यानी कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका? क्वेश्चंस दिया गया है निम्नलिखित में से IT शाखाओं में जिसके द्वारा क्या किया गया, which among the following I IIT branches has developed the low cost ventilator Pranvayu, ठीक है, क्या नाम है इसका? प्राणवायु, प्राणवायु करके, ठीक है, प्राणवायु किसके द्वारा विकसित किया गया? किस आईआईटी शाखा के द्वारा प्राणवायु बच्चा कम लागत में ये वेंटिलेटर विकसित किया गया? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आएगा आईआईटी रुड़की के द्वारा, बिल्कुल आईआईटी रुड़की के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 97 राइट आंसर आएगा आपका सी, आईआईटी रुड़की के द्वारा, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल बच्चा, प्राणवायु किसके द्वारा विकसित किया गया? आईआईटी रुड़की के द्वारा। एशियाई विकास बैंक में कितने सदस्य है? एडीबी के अंदर कितने सदस्य मेंबर है अभी वर्तमान समय पे?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका सी सिक्सटी एट, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? How many country are member of Asian Development Bank, ठीक है। तो कितने हैं? 68, बिल्कुल। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चंस जो दिया गया आपका, तो क्वेश्चंस क्या दिया गया? कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए फाइव टी प्लान किसने शुरू करा है, ठीक है। तो ये फाइव टी प्लान जो कार्य योजना शुरू की थी दिल्ली राज्य सरकार के द्वारा, समझ रहे हो, दिल्ली राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। अच्छा क्वेश्चन से बच्चा आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका दिल्ली, ठीक है, दिल्ली राज्य सरकार। क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका हंड्रेड क्वेश्चंस, भारतीय रेलवे के द्वारा विकसित वेंटिलेटर का नाम बताना है यहाँ पे। भारतीय रेलवे के द्वारा जो वेंटिलेटर विकसित किया गया उसका नाम बताना आप लोगों को। तो इसका राइट आंसर आएगा आपका जीवन। बिल्कुल बच्चा यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा? जीवन नाम दिया गया, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन क्या चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, ये रहा बच्चा अगला क्वेश्चन। आरबीआई के द्वारा रेपो रेट घटाकर कितनी कर दी गई? आरबीआई के द्वारा रेपो रेट घटाकर कितने प्रतिशत कर दी गई? तो ये कर दी गई 4.4 प्रतिशत कर दी गई, ठीक है। आरबीआई के द्वारा जो रेपो रेट घटाकर बच्चा कितने प्रतिशत कर दी गई? तो ये 4.4 परसेंट। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चंस 102 जो हम लोगों ने रिसेंटली पढ़ा था। क्वेश्चंस दिया गया, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया था? वो जो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली थी बच्चा आपका, तो इसके परमानेंट जो अध्यक्ष थे वो किसे चुना गया था? बिल्कुल सही आंसर आपका राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सच्चिदानंद सिन्हा इसके क्या थे? अस्थायी अध्यक्ष थे, और उन, उसके बाद जस्ट बच्चा बाद में क्या होता है, राजेंद्र प्रसाद इसके स्थायी अध्यक्ष होता है, ठीक है। और कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर के रूप में वो बी एन राव थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर के रूप में बी एन राव। संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? अभी रिसेंटली आप लोगों ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती मनाई, तो मैंने आप लोगों को बताया था ड्राफ्टिंग कमेटी के जो हेड थे इनका नाम क्या था, इनका हेड समझो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, और इसमें टोटल कितने मेंबर थे? सात सदस्य थे। ये क्वेश्चंस बच्चा बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, ये बिल्कुल बहुत बार पूछा जाता है आपका, तो राइट आंसर आएगा इसका बी। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 104। ये बता दिया मैंने आप लोगों को, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो ये किया गया था डॉक्टर वी एन राव को।
नेक्स्ट चलेंगे हम लोग question number zero five. Question number zero five कहता है निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? Which of the following not is the fundamental right? Right to education, right to equality, right to freedom, right to property. जो कि यहाँ पे पहले हमारा एक फंडामेंटल राइट हुआ करता था, मूल अधिकार हुआ करता था, लेकिन 44वें अमेंडमेंट 1978, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत इसे अब कहाँ पे रखा गया? लीगल राइट में, समझ रहे हो, लीगल राइट में रखा गया, यानी कि एक विधिक अधिकार के तौर पर रखा गया। कहाँ पे? आर्टिकल 300 ए के अंदर, 300 ए के अंदर इसे रखा गया, ठीक है। Question number 106, who was the appointed as the constitutional adviser of constitutional assembly? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो ये किया गया था, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर देते रहिए। तो बी एन राव, बताया भी था मैंने आप लोगों को, वी एन राव, ठीक है। नेक्स्ट बच्चा, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसे दिया गया? ये वो क्वेश्चंस है जो आप लोगों को हमेशा से याद होने चाहिए, किसी भी एग्जाम में जाने से पहले ये सारे के सारे क्वेश्चंस रिवीजन करके जरूर जाना, ठीक है। जब भी आप लोग वन लाइनर भी लिखोगे तो याद करके जाना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, समझ रहे हो, ये क्वेश्चन तो पूछे जाते हैं, यहाँ गलती की गुंजाइश ही नहीं है, ठीक है। तो ये ऐसे क्वेश्चंस है कि आप एक बिल्कुल एक्सपीरियंस वाले प्लेयर की बात करते हैं, ठीक है, जहां आप गलती नहीं कर सकते हो, समझ रहे हो। अगर मैं, अगर आप लोग क्रिकेट से ताल्लुक रखते होंगे या क्रिकेट देखते होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा रोहित शर्मा और ऋषभ पंत में कितना अंतर है, ठीक है। तो गलती की गुंजाइश ही नहीं होनी चाहिए, समझ रहे हो ना। तो ये क्वेश्चन मतलब आपके गलत होने ही नहीं चाहिए, समझ रहे हो। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रिट जारी करने की बात की गई, आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 की बात करी थी मैंने आप लोगों को, ठीक है। जो रिट जारी कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया भी था कि मौलिक अधिकारों के संबंध में रिट जारी कर सकते हैं, तो ये सारी चीजें बताई भी है। तो क्वेश्चन जो आपका राइट आंसर, ठीक है। भाषा के आधार पर पहली बार किस राज्य का गठन किया गया था? भाषा के आधार पर किस राज्य का गठन किया गया था? तो ये किया गया था आंध्र प्रदेश का, ठीक है ना। सबसे पहले बच्चा भाषा के आधार पर किस राज्य का, तो आंध्र प्रदेश का, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया था? तो ईयर था आपका 1956, ठीक है, 1956 में किया गया था। रिट क्या होती है? रिट मैं आप लोगों को बता देता हूं, यदि आप लोगों को जो फंडामेंटल राइट दिया गया उसका कहीं पे भी उल्लंघन होता है तो आप लोगों के पास अधिकार है, या जो भी, ठीक है, तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में रिट पिटीशन डाल सकते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर निम्नलिखित में से बच्चा किसको संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो बिल्कुल यहाँ पे देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसको कहा, और लैंग्वेज समझिए, दो अलग अलग डिफरेंट लैंग्वेज आपकी, ठीक है। तो सी आएगा इसका, प्रस्तावना को कहा जाता है। प्रस्तावना को क्या कहा जाता है? संविधान की, ठीक है ना, इसे कहा जाता है, यानी कि प्रस्तावना इसका राइट आंसर आएगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने किसे कहा? आर्टिकल 32। और यहाँ पे क्या दिया गया कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है। दोनों चीज को समझिए, गलत मत करना, ठीक है ना। तो यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। प्रस्तावना में प्रयोग किए गए समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द किस वर्ष जोड़े गए थे? बिल्कुल बच्चे, आप हम लोग ज़्यादा नहीं, 10-15 क्वेश्चन और करेंगे उसके बाद ये प्रश्न, क्योंकि अभी अंबेडकर जयंती गई, ठीक है, तो सभी लोग ध्यान दें, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये जोड़े गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत। भारतीय प्रस्तावना में इंडियन प्रेम्बल के अंदर, यानी कि कब जोड़े गए थे, सेकुलर शब्द की बात करेंगे हम लोग, सोशलिस्ट शब्द की बात करेंगे, तो ये कब ऐड किए गए थे? तो ये किए गए थे 42 सेकंड जो अमेंडमेंट हुआ था 1976 के तहत। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अब तक कितनी बार संशोधन हो चुका है? How many amendment were the made preamble of Indian constitution? केवल एक बार, दो बार, तीन बार या अभी तक कभी नहीं? तो भारतीय संविधान में एक ही बार हुआ। अभी बताया था मैंने आप लोगों को, जो शब्द जोड़े गए थे, सेकुलर शब्द की बात करी या सोशलिस्ट शब्द की बात करी, सिर्फ और सिर्फ एक बार बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 114, प्रारूप समिति के सामने प्रस्तावना किसने प्रस्तुत, प्रस्तुत करा, ठीक है ना, यानी कि यहाँ पे who presented the forward, ये तो बच्चा ड्राफ्टिंग कमेटीज, यहाँ पे क्या दिया गया, तो ड्राफ्टिंग कमेटी के समक्ष क्या रखा गया, प्रस्तावना किसके द्वारा रखा गया। जो नेहरू रिपोर्ट थी, नेहरू रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बच्चा प्रस्तावना बनाया गया था, और समझ लो तो ये किसके द्वारा रखी गई थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रखी गई थी। समझ रहे बच्चे, यहाँ पे क्वेश्चन मैंने आपसे ये नहीं पूछा कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे, मैंने आपसे पूछा कि ड्राफ्टिंग कमेटी के समक्ष ये किसके द्वारा रखा गया था, समझ लो, तो ये रखा गया था जब पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर 116 की ओर। 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने करी थी? Who was founded the, बच्चे यहाँ पे, ठीक है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी ज्योतिबा फुले के द्वारा।
Question number 117, Pandit Jawaharlal Nehru बच्चा अखिल भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? पहली बार अखिल भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू फर्स्ट बिकम बच्चे आपका, ठीक है, तो president of All India Congress, All India Congress के अध्यक्ष कब बने थे? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका 1929 में, 1929 में बने थे, ठीक है। Question number 118, Indian National Congress की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? Who was the first woman president of Indian National Congress? अब देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन गलती करता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? कॉपी पेस्ट मत करना, कोई भी बच्चा कॉपी पेस्ट नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर 118, 118, क्वेश्चन नंबर 118, आंसर दीजिए बच्चा इस क्वेश्चन का। मैं आंसर का इंतजार कर रहा हूं, कौन बच्चा आंसर दे रहा है? प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर एनी बेसेंट। और कोई बच्चा? गौतम बच्चा आपने गलत कर लिया, आपने सरोजनी नायडू गलत आंसर कर दिया। और कोई बच्चा? सिर्फ यहाँ पे, हाँ मैं आपको बता देता हूँ यहाँ गलती। क्वेश्चन अगर पूछता आपसे पहली भारतीय महिला, फर्स्ट इंडियन अगर पूछेगा तब सरोजनी नायडू आएगा। सुनील कुमार जी सरोजनी नायडू कब आएगा? जब पहली भारतीय पूछेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था? एनी बेसेंट ही इसका राइट आंसर आएगा। अगर पहली भारतीय महिला पूछेगा, पहली भारतीय महिला जो राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी, तब आएगा सरोजनी नायडू का नाम, ठीक है, फर्स्ट इंडियन सरोजनी नायडू। हाँ, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। गांधी और इरविन समझौता, यानी कि जिसे क्या बोलते हैं, ठीक है, गांधी और इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? गांधी पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है आपका। तो गांधी और इरविन समझौता, महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच में जो समझौता हुआ था, कम्युनल समझौता था ये, ठीक है, तो किस वर्ष हुआ था? 1931 में। इसके जस्ट बाद क्या था? पूना पैक्ट भी होता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबी अवधि तक किस वंश ने शासन करा? दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबी अवधि तक किस वंश का शासन था? तो किसका शासन था? तो ये रहा किसका? बी, तुगलक वंश का। सबसे लंबी समय तक दिल्ली में शासन करने वाला राजवंश कौन था? सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिए, शेयर भी करते रहिए, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ जो अदर ब्रांच से है, चाहे वो मैकेनिकल से हो, चाहे इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, किसी ब्रांच से हो, उन्हें बताइए कि नॉन टेक की क्लास भी चलती है और नॉन टेक्निकल की और क्लासें भी चलती है, तो शेयर भी करते रहिए। आप लोग जब तक शेयर नहीं करोगे तो नंबर ऑफ स्टूडेंट कैसे बढ़ेंगे? आज अगर 40 हो तो कल आप लोग कम से कम 50 60 करिए।
भू राजस्व की दर बच्चा किसके शासनकाल में सबसे ज्यादा थी? अलाउद्दीन खिलजी के समय पर, ठीक है। सबसे अधिक सिक्के किस काल में जारी होते हैं या सबसे अधिक जो अब तक भारत में जो कॉइन प्राप्त हुए हैं तो ये किससे प्राप्त हुए? तो ये प्राप्त हुए किसमें? मौर्यकालीन सिक्के। सबसे ज्यादा मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं आज तक, ठीक है। Question number one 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 two three, यानी कि बच्चे यहाँ पे क्या दिया गया, एक सौ तेईसवां रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Ramakrishna Mission? Ramakrishna Mission के संस्थापक कौन थे? स्वामी विवेकानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, दयानंद सरस्वती या कबीर दास? तो स्वामी यहाँ पे कौन थे बच्चा? विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी और रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1897 में की गई थी और इसका मुख्यालय बेलूर मठ कहाँ पे है? बेलूर मठ वेस्ट बंगाल के अंदर इसका मुख्यालय है। क्वेश्चन नंबर 124, अशोक के अभिलेख में उनके एकमात्र पुत्र के बारे में बताया गया। अशोक के अभिलेखों के अंदर महेंद्र की बात की गई, ठीक है ना, जिन्हें इन्होंने बौद्ध धर्म के लिए श्रीलंका भेजा था। क्वेश्चन नंबर 125, भारत में प्रथम सहायक संधि किस रियासत ने करी थी? तो हैदराबाद के निजाम की बात करते हैं हम लोग कि भारत में सहायक संधि पर लॉर्ड वेलेजली भारत में क्या लाता है? सहायक संधि। सहायक संधि क्या थी कि जो भारतीय रियासत के जो राजा हुआ करते थे उन्हें सैन्य क्या दी जाएगी, मदद दी जाएगी, समझ लो। उन्हें क्या करना पड़ेगा, ब्रिटिश सेना को अपने दरबार में रखना पड़ेगा और इसे ही क्या थी, ये सहायक संधि नाम दी गई थी, समझ लो। तो सबसे पहले इस पर जो हस्ताक्षर किए थे वो किसने करे थे? हैदराबाद के निजामों के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 126, भारत में सती प्रथा को प्रतिबंधित किया गया था, तो किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था किसके द्वारा? 1829 में सती प्रथा को अंत किया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 27, जैन और बौद्ध धर्मों में एक साथ सिद्धांत है जिस पर दोनों धर्मों में असहमति है, ठीक है। एक कौन सा बच्चा ऐसा सिद्धांत है, what is the बच्चा principle of which is there the बच्चा आपका, ठीक है, disagreement between two religions in Jainism और बौद्धिज्म, ठीक है। कठोर तपस्या, नैतिकता पर बल, शुद्ध आचरण पर बल या जाति भेदभाव में खंडन। तो इन दोनों में जो विविधता है वो कहाँ पे है बच्चा? कठोर तपस्या, समझ रहे हो। कठोर तपस्या की बात दोनों जगह में, इन दोनों में क्या है बच्चा, ठीक है। हाँ, ये ध्यान देना। भक्ति आंदोलन या आदि पुरुष, भक्ति आंदोलन का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? Who is the called Adi Purush of the Bhakti movement? Bhakti movement का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है किसे? शंकराचार्य जी को कहा जाता है। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग है और ये आपको याद होने चाहिए, चाहे आप टेक्निकल से हो चाहे नॉन टेक्निकल से हो। अच्छा, कई आप सभी लोगों के बीच में मैं जानना चाहूँगा, आप सभी लोग जितने भी लाइव हैं, आप में से कोई ऐसा बच्चा है जो नॉन टेक्निकल से है, यानी कि जिसका टेक्निकल से कोई वास्ता ना हो, वो किसी भी ब्रांच से ना हो, ऐसा कोई सिंगल पर्सन है जो नॉन टेक्निकल की तैयारी करता हो? ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चंस नॉन टेक्निकल टेक्निकल दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, सभी के लिए, सभी लोग टेक्निकल से है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, तो यहाँ पे जो दिया गया बच्चा आपका खो खो में एक खिलाड़ी में बच्चा एक टीम के अंदर कितने हैं, तो नौ प्लेयर होते हैं। और लास्ट जो आपका क्वेश्चन दिया गया 133, बुद्ध ने अपना प्रथम उस, तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा बच्चा, सारनाथ में दिया गया था, ठीक है ना, सारनाथ में दिया था। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, सारनाथ स्तंभ, ठीक है ना, ये स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था, तो सारनाथ का जो स्तंभ का निर्माण अशोक के द्वारा कराया गया था, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किससे अपरिचित थे? क्वेश्चंस क्या दिया गया, what was the बच्चा आपका यहाँ पे क्या दिया, इंडस वैली जो सिविलाइजेशन के लोग थे इन्हें नहीं पता था, अपरिचित थे किससे, तो ये बच्चा किससे, लोहे से, इन्हें आयरन से बच्चा परिचित नहीं थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग इससे परिचित नहीं थे। क्वेश्चन नंबर 133, हॉकी के एक टीम में कितने प्लेयर होते हैं, तो सभी को पता है 11 प्लेयर होते हैं। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, डायमंड का आविष्कार किसने करा था? डायमंड के आविष्कार के लिए प्रत्येक वर्ष जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, तो डायनामाइट, सॉरी बच्चा, डायनामाइट का आविष्कार के लिए, डायनामाइट के आविष्कार के लिए ही क्या दिया जाता है, अल्फ्रेड नोबेल के सम्मान में क्या दिया जाता है बच्चा, नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 135, विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की स्थापना होती है और इसी उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 5 जून को क्या मनाया जाता है आपका? हाँ बहुत बढ़िया बच्चा, अच्छा क्वेश्चन था आपका, ठीक है। 150 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे, समझ लो 150 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे बच्चा आज। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 136 की ओर। भारत कब संयुक्त राष्ट्र का सदस्य बना? How long to has India been member of United Nation? तो कब बना था? 1945 में। अब यहाँ से कुछ चीजें मैं आप लोगों को ऑरली पूछ रहा हूँ, जो सभी बच्चे जितने भी लाइव हैं ऑरली मैं क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ बिना ऑप्शन के क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चंस क्या है, यूनाइटेड नेशन की जब स्थापना होती है 1945 में, उस समय पर अमेरिकन प्रेसिडेंट कौन थे? अमेरिकन प्रेसिडेंट कौन थे? How long to बच्चा Indian has been member of United Nation, तो 1945 में बनता है, तब अमेरिकन प्रेसिडेंट कौन थे? अमेरिकन प्रेसिडेंट कौन थे उस समय पर, जल्दी आंसर दीजिए। तो कौन थे? तो उस समय पे थे बच्चा कौन? फ्रैंकलिन रूजवेल्ट। फ्रैंकलिन रूजवेल्ट हुआ करते थे, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल फ्रैंकलिन रूजवेल्ट है, ठीक है ना, डी रूजवेल्ट, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया गया, विश्व का सबसे ऊंचा जो वाटरफॉल है Angel Fall Venezuela Cairo river पर, वेनेजुला में कैरो रिवर पर, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 34, पूर्व का मोती या रत्न द्वीप के नाम से जाना जाता है, तो किसे? सीलोन को। पूर्व का मोती या which country called the पहला, यहाँ पे दिया गया या रत्न आइलैंड ऑफ the east, ठीक है। तो किसे कहा जाता है? सीलोन, श्रीलंका को। श्रीलंका के अंदर जो घास के मैदान होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है आपका? चेन्ना भूमि कहा जाता है। जैसे दक्षिण पूर्वोत्तर भारत में क्या कहा जाता है, नॉर्थ ईस्ट में क्या कहा जाता है आपका, तो मैंने आप लोगों को बताया है, ठीक है, झूम कहा जाता है, उसी तरह से यहाँ पे चेन्ना। क्वेश्चन नंबर 39, बिल्कुल आपका आयरन एंड ब्लड यहाँ पे बिल्कुल एक पॉलिसी अपनाई थी जिसे लौह और रक्त की नीति, इसी तरह से याद रखना आपको लौह और रक्त की नीति या नौ रोज का त्योहार शुरू किया था। नौ रोज का जो त्योहार होता आपका, ये किसके द्वारा शुरू किया गया था? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाता आपका, समझ रहे हो। तो क्वेश्चंस क्या दिया गया बच्चा आपका, लौह और रक्त की नीति अपनाई गई थी, तो ये किसके द्वारा अपनाई गई थी? तो कौन इसका आंसर दे रहा, जल्दी आंसर दीजिए इसका। तो किसके द्वारा अपनाई गई थी बच्चा? बिल्कुल सही आंसर बलवंत के द्वारा, बहुत बढ़िया, बलवंत के द्वारा अपनाई गई थी, ठीक है। और बलवंत किस वंश का शासक था? सभी को याद होना चाहिए बच्चा, बलवंत किस वंश का था? गुलाम वंश का शासक था, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 140, एक सौ चालीसवां जो क्वेश्चन दिया गया, नीता लुला और रितु बेरी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका ये मॉडलिंग से या फैशन डिजाइनिंग से, ठीक है। तो किससे संबंधित है बच्चा आपका? फैशन डिजाइनिंग से संबंधित है, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। सांची कला की बात करी थी बच्चा मैंने आप लोगों को, सांची कला के बारे में ये क्वेश्चंस काफी बार पूछा जाता है, ठीक है। तो सांची कला किससे संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आना चाहिए बच्चा आपका? उत्तर प्रदेश, ठीक है ना। सांझी कला कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। सांझी कला बच्चा एक पेंटिंग है, तो ये उत्तर प्रदेश की है, समझ रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बच्चे यहाँ पे थोड़ा नेट इशू आ जाता है, ठीक है, बिल्कुल आप जब भी आप लोगों को नेट बच्चा नेट इशू आता है बीच बीच में। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन जो 42 दिया गया आपका, कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? तो ये आंध्र प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस पर। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सबसे शांतिपूर्ण देश है? According to global peace index 2019 which one of the following most peaceful country, तो कौन सी होगी? तो सही आंसर था बच्चा आपका कौन सा? आइसलैंड, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ये दिया गया बच्चा आपका, Who among the following was appointed as the first deputy speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के पहले अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। तो क्वेश्चंस दिया गया आपका कि लोकसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? M Anant Shyam Iyengar. Question number 145 ये रहा, भारत में एकल नागरिकता सिंगल सिटीजनशिप की व्यवस्था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहां से ली गई? जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है लाइक भी करते रहिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपका ए, इंग्लैंड से। इंडिया में बच्चे कहां से ली गई सिंगल सिटीजनशिप और जो एकल नागरिकता की व्यवस्था या पार्लियामेंट्री व्यवस्था ये ली गई कहां से आपका? तो इंग्लैंड से ली गई। राफेल नडाल का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा, ठीक है, नडाल का नाम सभी लोगों ने सुना होगा। तो ये कौन से यूरोपियन कंट्री से बिलोंग करते हैं? अभी मैंने आप लोगों को बताया था।
नोवाक जोकोविच का नाम, नोवाक जोकोविच कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो आपने आंसर दिया सर्बिया से। तो राफेल नडाल कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्पेन से। और आप सभी लोगों को मैं बता देता हूँ, वर्तमान समय पर कोरोना का सबसे ज़्यादा जो प्रभाव अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर स्पेन है। स्पेन में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा जो अभी प्रभाव है, ठीक है। एमसी मैरी कॉम बच्चे जो किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पे आंसर आ गया आपका बॉक्सिंग से। याद रखना जो टोक्यो ओलंपिक होगा 2021 में, वहां पे एशियन जो एथलीट है उनके गुडविल एम्बेसडर के रूप में, सद्भावना दूत के रूप में एमसी मैरी कॉम को ही चुना गया। ये भी याद रखना आप लोग, 2021 में जो टोक्यो ओलंपिक होंगे उस ओलंपिक खेल के लिए एशियन ग्रुप है जो एशियन एथलीट का एम्बेसडर के तौर पर भी चुना गया। वाणिज्य बैंक भारत में एक साथ चौदह बैंकों का क्या किया गया? राष्ट्रीयकरण किया गया था, ठीक है, नेशनलाइजेशन किया गया था। किस वर्ष? चौदह बैंकों का एक साथ। अभी दस बैंकों को चार बड़े बैंकों में मर्ज किया गया एक अप्रैल 2020 को। अब आपसे पूछ लिया गया है कि राष्ट्रीयकरण कब हुआ था चौदह बैंकों का एक साथ, तो 1969 में। हाँ, बीएसएनएल की ब्रांड एम्बेसडर भी है, बीएसएनएल की ब्रांड एम्बेसडर भी है, बिल्कुल रानी यादव जी बीएसएनएल की ब्रांड एम्बेसडर भी है। मैरी कॉम और बीएसएनएल आपका 2000 में इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। तो 1969 में, 1969 एक साथ चौदह बैंकों का अभिषेक गौरव बच्चन 1969 आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 149 ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। हाइपोकैलेमिया किसकी कमी के कारण होता है? हाइपोकैलेमिया एक डिजीज होती है, तो ये किसके कारण होते हैं, ठीक है। तो ये होती है बच्चा किसके कारण? पोटेशियम की कमी के कारण हाइपोकैलेमिया डिजीज होती है। और आज के लिए अंतिम क्वेश्चन, सरदार सरोवर बांध जो बना था आपका नर्मदा नदी पर, तो उससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। मेधा पाटकर का नाम सभी लोगों ने सुना होगा। मेधा पाटकर किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो एक सामाजिक कार्यकर्ता थे या पर्यावरण के क्षेत्र से भी बोल सकते हो आप लोग, समझ रहे हो। नर्मदा बचाओ जो मूवमेंट था उसके लिए इन्होंने क्या करा था बच्चा, एक्टिव रोल प्ले करा था, या जो लीडर थे तो यही थे, ठीक है। तो आप सभी लोगों को थोड़ा मैं आप लोगों को चीज़ें समझा देता हूँ किसके बारे में, जो नर्मदा बांध है, ठीक है। नर्मदा बांध के बारे में आप लोगों को याद रखना है। सॉरी बच्चा, आपका सरदार सरोवर जी एम एम आर आप लोगों को याद होगा, अगर एग्जामिनर पूछता आपसे कि जो आपका सरदार सरोवर बांध है ये कितने राज्यों के सहयोग से बन रहा है, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और आपका राजस्थान, इन चार राज्यों के सहयोग से बन रहा है, ठीक है। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, 150 क्वेश्चंस हम लोगों ने यहाँ पे कवर करे, ठीक है।
तो मैं आप सभी लोगों को कहना चाहूँगा कि कल से आपकी टाइमिंग 10 बजे है, 10 बजे से कल से आपकी क्लास तैयार शुरू होगी, ठीक है ना। कल से आप लोगों की जो क्लास होगी मॉर्निंग में, करंट अफेयर की क्लास मॉर्निंग में सिक्स ए एम पे होती है डेली, सभी लोग लाइव रहिए, ठीक है। और V N S T, V N S T Kaushal बच्चा, वी एन एस टी दूसरी है। प्रिंस राज राजपूत अभी तक पीडीएफ नहीं मिली है, पीडीएफ भी मिल जाएगी बच्चा। प्रिंस राज राजपूत बच्चा पीडीएफ भी बिल्कुल मिलेगी आप लोगों को। और आपका एग्जाम 2020 जो हम लोगों ने, ठीक है, तो इसकी टाइमिंग आप लोगों को मैं अब बता दूंगा, कल तक बच्चा पता चल जाएगा आप लोगों को। क्लास आपकी 10 पीएम पे होगी। इस संबंध में अभी सर से भी बात की जाएगी या मैनेजमेंट के साथ बात करके, तो आपकी क्लास की टाइमिंग 10 पीएम पे यानी कि 10 बजे से होगी, समझ रहे हो। ये सारी की सारी क्लासें आप लोगों को एग्जाम 2020 या जीएस के नाम से जो प्लेलिस्ट बना रखी है वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो बच्चा आज का लेक्चर यही समाप्त करते हैं। हाँ बिल्कुल, सभी लोग लाइक और शेयर करते रहे वीडियो को। और जिन लोगों ने, अगर मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा बच्चा, एसएससी जेई का कोर्स परचेज नहीं करा है तो आप लोग एसएससी जेई नॉन टेक का कोर्स परचेज कर सकते हैं, जहाँ पे हम लोगों ने बच्चा जीएस और रीजनिंग की 100 आवर की क्लास है, ठीक है। तो इसमें हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से जीएस को कवर किया है, तो आप लोग इस कोर्स को भी परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो बच्चे मैं आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। शुभ रात्रि, धन्यवाद।